हेलो बच्चों।
हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग second lecture of plant kingdom, जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं ब्रायोफाइट्स की। जैसा कि मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बोला था कि मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट का कॉन्सेप्ट पढ़ाऊंगा, तो मैं उसी टॉपिक से पहले स्टार्ट करूंगा और फिर कुछ जनरल फीचर्स plant kingdom के आपको समझाऊंगा जिनके थ्रू क्वेश्चंस आते हैं। उसके बाद हम ब्रायोफाइट्स की प्रॉपर डिटेल पढ़ेंगे जो कि हमारे पास एनसीईआरटी से है। कुछ बच्चों ने आ, मुझे मैसेज के थ्रू बताया कि सर आपने फर्स्ट दो पेजेस जो थे वो नहीं बताए plant kingdom के, जैसे कीमो टैक्सोनॉमी क्या है, कैरियो टैक्सोनॉमी क्या है। उसको बेटा हम लोग लिविंग वर्ल्ड के साथ पढ़ते हैं। लिविंग वर्ल्ड के साथ हम जब चैप्टर लिविंग वर्ल्ड करते हैं तो उसके साथ हम लोग सेकंड चैप्टर के स्टार्टिंग के दो तीन पेजेस जहां पर एनसीईआरटी में फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के बारे में दिया है वो पढ़ लेते हैं, और थर्ड चैप्टर के फर्स्ट टू पेजेस जिसमें क्लासिफिकेशन की कुछ डिटेल है वो लोग हम, हम वो सब एक साथ पढ़ते हैं। तो आप इस चीज को वहां पढ़ पाएंगे लिविंग वर्ल्ड में। तो स्टार्ट कर लेते हैं हम लोग अपना आज का टॉपिक, और सबसे पहले मैं आपको सिखाऊंगा concept of gametophyte and sporophyte. Clear? तो आ, इसी कॉन्सेप्ट से लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखिए, जब हम सारे प्लांट्स को ऑब्जर्व करते हैं, मैं रिपीट करूंगा, जब हम सारे प्लांट्स को ऑब्जर्व करते हैं उसमें मेरे पास कौन-कौन आ जाएगा? algae आएगा, ब्रायोफाइट आएगा, टेरिडोफाइट आएगा, जिम्नोस्पर्म आएगा और एंजियोस्पर्म आएगा। इन सारे प्लांट्स में मुझे ड्यूरिंग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दो स्टेजेस मिलती हैं, या मैं उन प्लांट्स में मुझे दो स्टेजेस मिलती हैं। एक मिलती है गैमेटोफाइट और एक मिलती है स्पोरोफाइट। मैं रिपीट कर रहा हूं, सारे के सारे प्लांट्स में, इन ऑल प्लांट्स हमें क्या मिलती है? दो स्टेजेस मिलती है। We found two stages, one is gametophyte, another is sporophyte. जरा इनके बारे में जानते हैं। देखिए, गैमेटोफाइट क्या होता है बेटा? गैमेटोफाइट हैप्लॉइड स्टेज होती है। समझिए इस बात को। गैमेटोफाइट क्या होती है? हैप्लॉइड स्टेज होती है। स्पोरोफाइट स्टेज डिप्लॉइड होती है। गैमेटोफाइट स्टेज जो होगी बेटा हमारे पास वो हैप्लॉइड है और वो क्या बनाएगी? गैमेट्स बनाएगी। ये मैंने मान लो गैमेट बना दिया, ये मैंने क्या बना दिया? गैमेट बना दिया। स्पोरोफाइट स्टेज क्या बनाती है बेटा? स्पोर बनाती है। क्या बनाती है? स्पोर बनाती है। अब ध्यान से सोचिए आप, अगर मुझे किसी हैप्लॉइड स्टेज से गैमेट बनाना है जो खुद हैप्लॉइड है, तो मैं कोई किस तरह की डिवीजन करूंगा? मैं करने वाला हूं माइटोसिस। समझ आ रहा है आपको? मैं करूंगा माइटोसिस। तो गैमेटोफाइट स्टेज हमारे पास माइटोसिस से गैमेट्स बनाती है।
तो यहाँ मैं माइटोसिस लिख रहा हूं, इससे हम गैमेट्स बनाते हैं। ये चीज समझ आ रही है? वो गैमेट्स आगे जाके फर्टिलाइजेशन से जाइगोट बनाएंगे जो कि डिप्लॉइड है, पर जाइगोट सिंगल सेल होता है। हम क्या करते हैं बेटा, उस जाइगोट की आगे माइटोसिस करके एक स्टेज बनाते हैं जिसे हम स्पोरोफाइट कहते हैं। ये स्पोरोफाइट स्टेज हमारे पास क्या होती है, डिप्लॉइड होती है। तो मैं आपको यहां पर यह समझा रहा हूं बेटा, सारे प्लांट्स में हमारे पास दो स्टेज होती है, एक गैमेटोफाइट जो कि हैप्लॉइड है, एक स्पोरोफाइट जो कि डिप्लॉइड है। गैमेटोफाइट स्टेज माइटोसिस करके गैमेट फॉर्म करती है और गैमेट्स फ्यूज करके हमारे पास जाइगोट बनाते हैं। जाइगोट जो है डिप्लॉइड स्टेज है और सिंगल सेल है। मैं अगर इसकी क्या करूंगा माइटोसिस, तो एक मल्टी सेलुलर हमारे पास स्पोरोफाइट बनेगा। ये मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट डिप्लॉइड है, आप देख पा रहे हैं डिप्लॉइड है। इस मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट में हम एक डिवीजन करेंगे जिसे हम कहते हैं मियोसिस। उससे हमारे पास क्या बनेगा, स्पोर। जो ये स्पोर है बेटा, इस स्पोर की माइटोसिस से मैं दोबारा से गैमेटोफाइट बना सकता हूं। तो आपने क्या सीखा, आपने ये सीखा सारे प्लांट्स में दो स्टेज होती हैं, one is gametophyte, another is sporophyte. Gametophyte stage haploid है, स्पोरोफाइट स्टेज डिप्लॉइड है। गैमेटोफाइट स्टेज माइटोसिस के थ्रू गैमेट फॉर्म करती है, गैमेट्स फ्यूज करके जाइगोट बनाते हैं, दैट जाइगोट माइटोसिस से मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट बनाता है और उस स्पोरोफाइट की मियोसिस, मियोसिस क्या करती है, डिप्लॉइड को हैप्लॉइड करती है, से हमारे पास स्पोर बन जाते हैं। ये चीज समझ आ रही है? तो इसका मतलब अगर आपसे पूछे कि, अ, स्पोरोफाइट में स्पोर बनाने के लिए आप कौन सी डिवीजन कर रहे हैं, मियोसिस। गैमेटोफाइट में गैमेट बनाने के लिए आप कौन सी डिवीजन कर रहे हैं, माइटोसिस। क्लियर? ये चीज समझ आ रही है? और ये सारे प्लांट्स में होता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ algae में होता है, ये सारे प्लांट्स में होता है। पर algae में एक डिफरेंस होता है सिर्फ कि algae में नॉर्मली ये जाइगोट की ही मियोसिस हो जाती है। मींस ये जो मियोसिस होती है algae के केस में जाइगोट की होती है, उससे मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट नहीं बनता। मींस जाइगोट ये स्पोरोफाइट स्टेज नहीं बनाता मल्टी सेलुलर वाली, वो क्या करता है, डायरेक्टली मियोसिस करके स्पोर बना देता है। तो इन केस ऑफ algae हम इस जाइगोट को क्या कहते हैं, इन केस ऑफ algae हम इस जाइगोट को ही स्पोरोफाइट कहते हैं। इस जाइगोट को ही हम क्या कहते हैं, स्पोरोफाइट कहते हैं। ये चीज समझ आ रही है बेटा आपको? तो हम यहां पर ये समझा रहे हैं आपको, हर प्लांट में दो स्टेजेस होती हैं, गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट। गैमेटोफाइट गैमेट बनाने के लिए, स्पोरोफाइट स्पोर बनाने के लिए। गैमेटोफाइट माइटोसिस से गैमेट बनाती है, स्पोरोफाइट मियोसिस से स्पोर बनाती है। अब फर्क सिर्फ कहां पर होता है, हम क्या करते हैं बेटा, नंबर ऑफ सेल्स पे। जैसे मान लो मैं आपको अभी क्या करूंगा, तीन तरह की लाइफ साइकिल पढ़ाऊंगा आगे जाके, एक हैप्लॉन्टिक, एक हैप्लोडिप्लॉन्टिक और एक डिप्लॉन्टिक। तीन तरह की आपको लाइफ साइकिल पढ़ाऊंगा। तो आपको यहां पर यह समझना है कि गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट सारे प्लांट्स में होता है। तो अब इस, ये जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट बनाया बताया, इस कॉन्सेप्ट को एक बार अप्लाई करते हैं हम लोग किस पर, algae के केस में, जो हमने लास्ट पढ़ा था, ठीक है। तो algae के केस में मैंने ये अप्लाई करना है, ठीक है। तो ध्यान से देखिए, ये algae का गैमेटोफाइट है, ये फिलामेंट हो सकता है या ये मैं कह सकता हूं ये गैमेटोफाइट मतलब हम ये कह रहे हैं ये algae है, मान लो ये algae है, ये algae है, इसके फिलामेंट भी है, मान लो ये फिलामेंट है, ये algae है। तो हम ये बोलते हैं जो algae होती है वो हैप्लॉइड होती है, मतलब जैसे जो algae हम देखते हैं वो नॉर्मली गैमेटोफाइट स्टेज होती है, हैप्लॉइड स्टेज होती है। ऐसी एक और algae है, दोनों सेम स्पीशीज है, मींस अगर ये स्पाइरोगैरा है तो ये स्पाइरोगैरा है, ये कैल्प है तो ये कैल्प है। तो ये भी, इसको भी हम क्या बोलेंगे, गैमेटोफाइट बोलेंगे। मतलब नॉर्मली जो हम algae देखते हैं वो कौन सी स्टेज होती है, गैमेटोफाइट होती है। मींस algae एक हैप्लॉइड प्लांट है। हम क्या करते हैं बेटा, हम ऐसे डिसाइड करते हैं, इसमें जो मैंने आपको बताया, मैं ऐसे डिसाइड करता हूं इसमें कि अगर, अगर कोई प्लांट जैसे algae है, algae में अगर मेन स्टेज, मेन स्टेज का मतलब हो गया कि वो स्टेज जो मुझे ज्यादा समय के लिए दिखे, वो अगर गैमेटोफाइट है तो मैं हैप्लॉइड प्लांट कहता हूं। लेकिन अगर मेन स्टेज स्पोरोफाइट है तो मैं डिप्लॉइड प्लांट कहता हूं। तो जब हम algae की लाइफ साइकिल देखते हैं तो उसमें जो प्लांट हम देखते हैं, जैसे हम ये कहते हैं ये algae है, वो algae एक्चुअल में गैमेटोफाइट स्टेज होती है। मींस वो है तो प्लांट, लेकिन उसके सारे सेल हैप्लॉइड है, और वो कौन सी स्टेज कंसीडर करते हैं, गैमेटोफाइट। तो जब अब भी आप algae देखो तो वो उसकी कौन सी स्टेज है, गैमेटोफाइट। ये गैमेटोफाइट स्टेज माइटोसिस करके, गैमेटोफाइट स्टेज माइटोसिस करके गैमेट बनाएगी। क्या बना रही है बेटा, गैमेट। इसने भी माइटोसिस करके क्या बना दिए, गैमेट बना दिया ना। इसने भी माइटोसिस करके बेटा क्या बना दिया, गैमेट बना दिया। तो आप याद रखिए algae को मैं गैमेटोफाइट मानता हूं क्योंकि वो हैप्लॉइड प्लांट है। ये चीज समझ आ रही है, ठीक है, क्लियर। अब हमने क्या किया बेटा, हमने क्या किया, इन गैमेट्स को फर्टिलाइज किया। जैसे ये भी गैमेट हो गया, इन गैमेट्स को हमने क्या किया, फर्टिलाइज किया।
जब हम फर्टिलाइजेशन करेंगे, जिसे मैं यहां लिख रहा हूं फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन करेंगे तो हमारे पास जाइगोट आ जाएगा। Now this zygote is diploid, ये जाइगोट हमारे पास डिप्लॉइड है, ठीक है। अब देखो मैंने यही पढ़ाया था ना अभी आपको पीछे कि ये जाइगोट की माइटोसिस होके मल्टीसेलुलर स्पोरोफाइट नहीं बनता। क्लियर? मल्टीसेलुलर क्या नहीं बनता? स्पोरोफाइट नहीं बनता। इस जाइगोट की क्या हो जाती है? मियोसिस। इस जाइगोट की ही मियोसिस होकर हमारे पास चार सेल्स बनते हैं, एक जाइगोट से चार बनेंगे, जिसे आप नाम दे सकते हो स्पोर्स। इसका मीनिंग ये हुआ कि algae में जाइगोटिक मियोसिस होती है, मींस जाइगोट की मियोसिस होती है, उसमें मल्टीसेलुलर स्पोरोफाइट नहीं होता। मैं कुछ लाइनें रिपीट कर रहा हूं, ये देख लीजिए। मियोसिस से मेरे पास स्पोर बने और उस स्पोर की माइटोसिस से, हर एक स्पोर की माइटोसिस से गैमेटोफाइट बन सकता है। तो इस स्पोर की हम क्या कर सकते हैं? माइटोसिस, तो उससे हम गैमेटोफाइट बना सकते हैं। सिंपल समझो इस बात को। तो आपको क्या समझना है? आपको ये समझना है बेटा, आपको ये समझना है कि हर प्लांट में दो स्टेज होती है, एक स्टेज मान लो ये है और एक स्टेज ये है। इस स्टेज को मैं कह रहा हूं गैमेटोफाइट, गैमेटोफाइट, ठीक है, गैमेटोफाइट। इस स्टेज को मैं कह रहा हूं स्पोरोफाइट। स्पोरोफाइट स्टेज कैसी होती है? डिप्लॉइड। गैमेटोफाइट स्टेज कैसी होती है? हैप्लॉइड। मैं टाइम दे रहा हूं इस टॉपिक को ताकि कॉन्सेप्चुअली ठीक हो जाए ये। अब देखो, गैमेटोफाइट गैमेट बना रही है। गैमेट कैसे बना रही है बेटा? गैमेट बना रही है माइटोसिस से। क्लियर है? गैमेट बना रही है कैसे? माइटोसिस से। स्पोरोफाइट क्या बना रही है? स्पोर बना रहा है, और वो कैसे बना रहा है? मियोसिस से। क्लियर? अब मैं इस गैमेट से फर्टिलाइजेशन के थ्रू डिप्लॉइड जाइगोट बनाता हूं। मैंने लिख दिया यहां पर फर्टिलाइजेशन, उसके थ्रू मैंने क्या बना दिया? जाइगोट। अब जाइगोट सिंगल सेल है और इसमें बहुत सारे सेल्स हैं, तो इसको माइटोसिस करके हम क्या बनाएंगे? मल्टीसेलुलर स्पोरोफाइट। ये जो स्पोर यहां पर है ये सिंगल सेल है, हैप्लॉइड है, सिंगल सेल। ये देख रहे हैं इसमें बहुत सारे सेल्स हैं, तो ये भी हैप्लॉइड है। तो यहां मैं क्या लिख रहा हूं? माइटोसिस। अब आप ध्यान से समझिए, ध्यान से समझिए इस बात को जो मैं अब बताने वाला हूं। देखिए गैमेटोफाइट, अगर कोई प्लांट, ध्यान से सुने, अब मान लो ये लाइफ साइकिल सब में है, algae के केस में क्या होता है, यही मेन प्लांट होता है गैमेटोफाइट स्टेज, मतलब हर प्लांट में दो स्टेज है, गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट। अगर यही मेन प्लांट हो तो हम कहेंगे प्लांट हैप्लॉइड है, अगर ये स्टेज मेन प्लांट हो तो हम कहेंगे प्लांट डिप्लॉइड है। मींस मान लो ये लाइफ साइकिल 20 डेज की है, इस 20 डेज की लाइफ साइकिल में मुझे अगर गैमेटोफाइट स्टेज 18 डेज के लिए दिखे, मतलब गैमेटोफाइट स्टेज मेन हो और वो मेरे को मान लो मैक्सिमम डेज के लिए दिखे, मैं कहता हूं मान लो मुझे किस कितने के लिए लिखे, ए, मैक्सिमम 18 डेज के लिए दिख गई, तो इसका मतलब time wise, time wise gametophyte stage ज्यादा डोमिनेंट हो गई, तो हम कहेंगे, हम कहेंगे कि प्लांट हैप्लॉइड है। मींस गैमेटोफाइट स्टेज क्या हो गई बेटा, गैमेटोफाइट स्टेज डोमिनेंट हो गई, इस डोमिनेंट वो हमारे पास हो गई डोमिनेंट, तो हम कहेंगे प्लांट जो है वो क्या है, प्लांट इज हमारे पास डिप्लॉइड, प्लांट हमारा सॉरी प्लांट इज हमारे पास हैप्लॉइड। समझ लो इस बात को, प्लांट क्या होगा, हैप्लॉइड होगा, जैसा कि मेरे पास algae में होता है और ब्रायोफाइट में होता है। हम कहते हैं ब्रायोफाइट और algae हैप्लॉइड प्लांट है, क्योंकि गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट स्टेज में से ज्यादा समय के लिए पूरी लाइफ साइकिल के टोटल टाइम में से ज्यादा टाइम के लिए गैमेटोफाइट स्टेज दिखती है। ये चीज समझ लो ध्यान से, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है बेटा, क्लियर। अगर किसी प्लांट में स्पोरोफाइट स्टेज ज्यादा समय के लिए दिखे या डिप्लॉइड स्टेज ज्यादा समय के लिए दिखे तो हम कहेंगे कि वो प्लांट डिप्लॉइड है, जैसा कि टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में होता है। तो आप एक लाइन बिल्कुल दिमाग में बिठा लें, for algae gametophyte stage is main stage, dominant stage, ज्यादा समय के लिए है। For bryophyte same, clear. Algae के केस में जाइगोट की माइटोसिस नहीं होती, जाइगोट डायरेक्टली क्या बना देता है, स्पोर। ऐसा किसमें हो रहा है, algae में हो रहा है, और वो मियोसिस करके। बाकी सब में जाइगोट की माइटोसिस होती है। क्लियर है, यहां तक समझ आ रही है बेटा? ये कॉन्सेप्ट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं बेटा, अब हम ब्रायोफाइट्स पढ़ेंगे, क्योंकि ब्रायोफाइट्स के बाद ही हम क्या कर सकते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर सकते हैं जो algae और ब्रायोफाइट को मैं रिलेट करके समझाऊंगा आपको, क्लियर, रिलेट करके समझाऊंगा और हम उसको डिटेल में देख पाएंगे।
तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं बेटा ब्रायोफाइट्स को पढ़ना, ठीक है, ब्रायोफाइट्स को पढ़ना। और हमने एक सीक्वेंस बोला था आपको, हमने कहा था जब भी मैं कोई टॉपिक पढ़ूंगा plant kingdom में या हम जब, अ, फंजाई में भी पढ़ेंगे तो हम एक सीक्वेंस फॉलो करेंगे। सीक्वेंस रहेगा, सबसे पहले मैं हैबिटाट पढ़ूंगा, फिर मैं स्ट्रक्चर पढ़ूंगा, फिर मैं पढ़ूंगा उसका न्यूट्रिशन। और plant kingdom में न्यूट्रिशन अब नहीं पढ़ेंगे क्योंकि पूरे के पूरे plant kingdom में ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस है, तो न्यूट्रिशन का कॉन्सेप्ट आप नहीं पढ़ेंगे। फिर हम पढ़ेंगे रिप्रोडक्शन। तो इसका मतलब ये है कि ब्रायोफाइट्स में जो डिटेल हम लोग पढ़ने वाले हैं वो डिटेल क्या है बेटा, हम पढ़ेंगे हैबिटाट कहाँ मिलता है, उसके बाद हम पढ़ रहे हैं स्ट्रक्चर, उसके बाद हम पढ़ेंगे इसकी रिप्रोडक्शन, और कोई इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस होगी तो ये डिटेल हम पढ़ेंगे, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, और अगर कोई टाइप है तो वो, ठीक है, ये चीज पढ़ रहे हैं बेटा, ये चीज हम पढ़ेंगे। दूसरा, ब्रायोफाइट्स को हम नाम देते हैं बेटा प्लांट एम्फीबियन। प्लांट एम्फीबियन क्यों बोलते हैं? क्योंकि ब्रायोफाइट है तो terrestrial. Why they are known as plant amphibian? Bryophytes terrestrial हैं, जमीन पे मिलते हैं, लेकिन उन्हें रिप्रोडक्शन के लिए पानी की नीड है। They require water for reproduction, that's why हम उनको कह रहे हैं plant amphibian. Their habitat is terrestrial, उनका हैबिटाट टेरेस्ट्रियल है, but they require water for fertilization. Clear? Gametes की मूवमेंट के लिए पानी चाहिए, इसलिए उन्हें प्लांट एम्फीबियन कह रहे हैं। तो अगर उसी से रिलेट करूं मैं ब्रायोफाइट का हैबिटाट, तो मैं लिखूंगा ब्रायोफाइट मुझे moist, shady and humid place पे मिलते हैं, जहां रेन हो, है ना, वहां पर मिलते हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज है शेड, मतलब डायरेक्ट सनलाइट में नहीं मिलते। तो ब्रायोफाइट जो है हमारे पास, ब्रायोफाइट जो प्लांट हैं वो मुझे कहां मिलेंगे? Moist, shady and humid place, ये इनका हैबिटाट है। क्लियर? आप देख सकते हैं ऐसा कुछ जहां पर शेड हो, ऐसा कुछ, क्लियर, जहां पर डायरेक्ट लाइट ना पड़े, इस तरीके से वो ग्रो करते हैं। क्लियर हो गई बात? तो ये ब्रायोफाइट का क्या हो गया बेटा, हैबिटाट। आगे बात कर लेते हैं उनके, अ, बेसिकली, अ, हम स्ट्रक्चर अगर देखें एनसीईआरटी में, तो एनसीईआरटी लिख रहा है कि एरियाज इन हिल, जहां पर, अ, मतलब बेसिकली थोड़ा शेड हो, डैम्प, ह्यूमिड, शेडी, डैम्प मतलब गीला, यहां पर मिलता है। ठीक है, ये एनसीईआरटी इस तरीके से हैबिटाट बताती है। अब हम क्या पढ़ेंगे, ब्रायोफाइट के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे। देखिए ब्रायोफाइट आपको कुछ इस तरीके से दिखते हैं और दो तरह के ब्रायोफाइट आपके सिलेबस में है, एक लिवरवर्ट है और एक मॉस है। एक लिवरवर्ट है, दूसरा हमारे पास मॉस है। अब ध्यान से सुनना जो अब बताने वाला हूं, क्लियर? देखो बेटा, हम क्या कहते हैं, सबसे पहली लाइन लिखते हैं ब्रायोफाइट के स्ट्रक्चर के बारे में कि main plant body, main plant body या मेन स्टेज जो है वो गैमेटोफाइट है। अगर मैं ये लाइन लिख रहा हूं तो इसका मतलब ये हुआ कि ब्रायोफाइट कैसे प्लांट है, हैप्लॉइड प्लांट है। देखो इसकी लाइफ साइकिल में भी गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट स्टेज होती है। क्लियर हो गई बात? But gametophyte stage main stage है, तो bryophyte is a haploid plant. वो कैसे प्लांट हैं? हैप्लॉइड प्लांट है। ये चीज समझ आ गई बेटा, ब्रायोफाइट हैप्लॉइड प्लांट है। दूसरी बात, अगर आपको याद हो algae में मैंने बोला था algae थैलॉइड थी, algae में थैलस था। अगर आपको याद हो algae में क्या थी, डिफरेंशिएशन नहीं थी, थैलॉइड था, थैलस था उसमें। एक्चुअल में क्या होता है, ब्रायोफाइट में ऐसा लीफ जैसा स्ट्रक्चर तो बनता है, हम कहते हैं ब्रायोफाइट का स्ट्रक्चर थोड़ा सा ज्यादा डिफरेंशिएटेड है algae से, बट, बट स्टिल थैलॉइड है, मतलब प्रॉपर डिफरेंशिएशन नहीं है। तो हम लिखेंगे कि ब्रायोफाइट भी थैलॉइड है, ब्रायोफाइट भी क्या है, थैलॉइड है, बट मतलब थैलॉइड है मतलब प्रॉपर डिफरेंशिएशन नहीं है, but more differentiated, but more differentiated than algae, algae से ज्यादा डिफरेंशिएटेड है, डिफरेंशिएटेड देन algae, algae से ज्यादा, ठीक है, clear, differentiated than algae. Clear हो गई बात? algae से ज्यादा डिफरेंशिएशन है, मतलब जब मैं डिफरेंशिएशन की प्लांट में बात करता हूं तो मैं कहता हूं रूट स्टेम लीफ बनना। तो आप देखिए ध्यान से, कुछ ऐसा होता है ब्रायोफाइट्स में, ये लीफ जैसा स्ट्रक्चर दिखता है, मतलब ये लीफ लाइक स्ट्रक्चर दिखेगा। इसके, अ, लोअर सरफेस में, ध्यान से सुने बेटा, इसके लोअर सरफेस में इस तरीके से हेयर जैसे स्ट्रक्चर्स बनते हैं जो रूट के जैसा काम करते हैं एब्जॉर्प्शन का, उन्हें हम कहते हैं राइजोइड्स। तो राइजोइड्स प्रेजेंट हैं, ठीक है, क्लियर। तो हम ये कहेंगे कि ब्रायोफाइट में डिफरेंशिएशन तो है, हम कहेंगे रूट, स्टेम और लीफ जैसे स्ट्रक्चर है, लाइक स्ट्रक्चर है, मतलब उसके जैसे मिलते जुलते स्ट्रक्चर है। जैसे कि आप देखो ये इस प्लांट के, इस ब्रायोफाइट के नीचे के सरफेस पे राइजोइड प्रेजेंट है। देखो ब्रायोफाइट आपको कैसे दिखेंगे, दो एग्जांपल हैं, एक लिवरवर्ट है, एक मॉस है। लिवरवर्ट क्या करता है, ऐसे हॉरिजॉन्टल ग्रो करता है, उसके लोअर सरफेस पे हेयर जैसे स्ट्रक्चर होते हैं जिन्हें आप राइजोइड्स कहते हो। ये जो राइजोइड्स हैं ये वाटर एब्जॉर्प्शन का काम करते हैं। ठीक हो गई बात। तो एनसीईआरटी लिखती है root stem leaf like structure present है, true root stem leaf absent है, true रूट, स्टेम एंड लीफ, ये हमारे पास एब्सेंट है। ये हमारे पास क्या है? एब्सेंट है। True root stem leaf bryophytes में नहीं होता। उनमें हमारे पास root like structure, stem like structure और लीफ लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है। क्लियर है? समझ आ रहा है? मतलब डिफरेंशिएशन algae से ज्यादा है पर उतनी नहीं है। और इनके पास भी थैलस है। क्या है हमारे पास? थैलस। हम कह रहे हैं स्ट्रक्चर इनका थैलॉइड है। इनका स्ट्रक्चर बेटा कैसा है हमारे पास? थैलॉइड। ये चीज समझिए, स्ट्रक्चर इनका थैलॉइड है हमारे पास। क्लियर हो गई बात? तो इनका स्ट्रक्चर भी, अ, थैलॉइड है और आप देखिए नीचे ऐसे राइजोइड्स होंगे, ठीक है, राइजोइड्स पॉसिबल है। मैं यहां बना रहा हूं, इस पे नहीं बनाना चाहिए मुझे, ठीक है। जैसे मान लो ये आपको दिख गया, ये स्टेम जैसा कोई, ये जैसे यहां पर हमारे पास मॉस है, ये सब मॉस दे रखा है बेटा, ये लिवरवर्ट है। तो हम यहाँ पे सिंपल ही कह रहे हैं कि स्ट्रक्चर तो थैलॉइड है पर रूट स्टेम लीफ जैसा कुछ बनता है पर ट्रू नहीं है। ये चीज समझ आ रही है? और हम इसीलिए ब्रायोफाइट में थैलस वर्ड यूज करते हैं। और मैंने कहा है मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट है, इसका मतलब ब्रायोफाइट कैसे प्लांट हो गए? हैप्लॉइड। मैं यहां लिख रहा हूं इस बात को, ब्रायोफाइट्स कैसे प्लांट हो गए बेटा? आर हैप्लॉइड प्लांट। कैसे प्लांट हो गए? हैप्लॉइड प्लांट, ठीक है। एक बार हम स्ट्रक्चर देखना चाहेंगे उनका, ठीक है, ब्रायोफाइट का एक बार स्ट्रक्चर हम लोग देखना चाहेंगे कैसे दिखते हैं वो, ठीक है। ब्रायोफाइट का हम लोग स्ट्रक्चर देखना चाहेंगे एक बार, वो किस तरीके से दिखते हैं। जरा थोड़ा सा स्ट्रक्चर के बारे में मैं चाह रहा हूं आप ध्यान से देखें। क्लियर? स्ट्रक्चर के बारे में बहुत ध्यान से देखें आप, ठीक है, क्लियर? आ, बहुत ध्यान से देखें, देखिए देखिए ध्यान से। एक चीज आ, हम लोग यहाँ मिस कर रहे हैं। देखिए हम क्या करेंगे बेटा, आ, ब्रायोफाइट का स्ट्रक्चर देख रहे हैं कैसा दिखता है। तो जो स्ट्रक्चर है ब्रायोफाइट का वो किस तरीके का दिखेगा, ये देखो बेटा, ये देखो, ये ऐसा थैलस दिखेगा, ये देख रहे हो, ये ऐसा थैलस दिखेगा, थैलस थोड़ा सा लीफ जैसा थैलस दिखेगा, ऐसा कुछ है। उस थैलस के नीचे हमारे पास रूट जैसा कुछ होगा, रूट नहीं है क्योंकि रूट तो आपका और भी वर्क करती है, उसमें वास्कुलर बंडल होते हैं, इन्हें हम क्या बोलेंगे, राइजोइड्स। ऐसा थैलस जो होता है वो ऐसे ग्रो कर रहा है, ऐसे थैलस को कहते हैं प्रोस्टेट। प्रोस्टेट का मतलब कुछ हॉरिजॉन्टल टाइप का, समझ आ रहा है। दूसरा, कुछ ब्रायोफाइट्स होते हैं जो सीधे भी ग्रो करते हैं, स्टेम जैसा स्ट्रक्चर होता है, उनके बेस पर हमारे पास यहाँ राइजोइड्स होते हैं और उन पर कुछ लीफ जैसा बन जाता है, ऐसा लीफ टाइप का उनके ऊपर बन जाता है, ऐसा इस तरीके का। तो हम कहेंगे ये लीफ लाइक स्ट्रक्चर बन गया है, लीफ नहीं है, लीफ लाइक स्ट्रक्चर है। ऐसा ही ये स्टेम लाइक स्ट्रक्चर है और ये रूट लाइक है बेटा, ये उसके जैसे स्ट्रक्चर है, समझ लो इस बात को। तो root like structure, stem like structure, leaf like structure, ये लाइक स्ट्रक्चर है बेटा, ये रियल में रूट स्टेम लीफ नहीं है। तो ये जो सीधा थैलस है, देख रहे हैं, ये थैलस सीधा है और ये थैलस ऐसा है। इस थैलस को प्रोस्टेट बोलेंगे और इस वाले थैलस को हम कैसा बोलेंगे, इरेक्ट। इरेक्ट का मतलब होता है सीधा। ये चीज समझ आ गई बेटा, ये चीज समझ आ गई। तो आपने यहां पर क्या सीखा, क्या पॉइंट्स आपको आने चाहिए, वो मैं समराइज कर रहा हूं, बहुत ध्यान से सुन लो और याद करना है वो आपने। सबसे पहले ब्रायोफाइट में मेन स्टेज गैमेटोफाइट है। इसका सीधा मीनिंग ये है कि ब्रायोफाइट कैसे प्लांट है, हैप्लॉइड प्लांट है। किस तरीके के प्लांट हैं बेटा, हैप्लॉइड प्लांट्स हैं। कैसे प्लांट्स हैं, हैप्लॉइड प्लांट्स हैं। क्लियर हो गई बात। दूसरी बात, ब्रायोफाइट में डिफरेंशिएशन algae से तो ज्यादा है, मतलब algae में तो पूरा ही थैलस ही होता है, कुछ नहीं बनता। डिफरेंशिएशन मोर देन algae है, मोर देन क्या है बेटा, algae है, बट, बट algae से ज्यादा डिफरेंशिएशन है, बट स्टिल थैलॉइड है। थैलॉइड समझो, थैलॉइड का मतलब हुआ प्रॉपर, अभी ऐसा जैसे हमारे पास, आपके पास जो ये नीम का पेड़ है, neem tree, mango, banyan tree, इनकी रूट स्टेम लीफ होती है, वास्कुलर बंडल होते हैं, ऐसा कुछ नहीं है इसमें, स्टिल थैलॉइड है। नेक्स्ट चीज हम ये कहते हैं बेटा कि इनका जो थैलस होता है, थैलस दो तरीके का है, एक है प्रोस्टेट और दूसरा हम कह रहे हैं इरेक्ट। दूसरा हम क्या कह रहे हैं बेटा, इरेक्ट थैलस कह रहे हैं। दूसरा थैलस हम कह रहे हैं इरेक्ट, सीधा थैलस हो सकता है। यहां तक समझ आ रही है। और फिर हम ये कहते हैं बेटा true root stem and leaf absent है। True root stem and leaf में वास्कुलर बंडल होते हैं, ये चीज एब्सेंट है इनमें। इनमें क्या होगा बेटा, रूट जैसा कुछ है जिसे आप राइजोइड्स कह रहे हो, रूट जैसा, ये पानी मिनरल एब्जॉर्ब करता है, बट ये बेटा सिंगल सेल का या दो चार सेल्स का होता है, ये डीप नहीं जा सकता रूट जैसा। तो रूट हमारे पास, रूट जो है वो, वो रूट लाइक स्ट्रक्चर है हमारे पास, ऐसे ही हम कहेंगे लीफ जैसा कुछ है, लीफ लाइक स्ट्रक्चर है, है ना, स्टेम लाइक स्ट्रक्चर है। तो लाइक स्ट्रक्चर है, रियल में नहीं है, मतलब रियल में प्रॉपर तरीके से नहीं है, है ना। ये चीज हो गई। तो ये आपको कुछ बेसिक डिटेल स्ट्रक्चर को लेके आनी चाहिए। अब हम क्या डिटेल पढ़ेंगे बेटा? अब हमने कहा था, हमने स्ट्रक्चर तो पढ़ लिया, अब हम क्या पढ़ते हैं? रिप्रोडक्शन पढ़ते हैं। रिप्रोडक्शन पढ़ते हैं। जब हम रिप्रोडक्शन की बात करते हैं, ध्यान से सुनना, जब हम रिप्रोडक्शन की बात करते हैं तो रिप्रोडक्शन दो टाइप का पढ़ते हैं। एक हम पढ़ते हैं एसेक्सुअल और सेकंड हम पढ़ते हैं सेक्सुअल। ठीक है, सेकंड हम पढ़ते हैं सेक्सुअल। सबसे पहले आप याद करो, algae में फ्रेगमेंटेशन होती थी। मैंने क्वेश्चन भी पूछा था आपसे कि कौन सी algae है जिसमें फ्रेगमेंटेशन नहीं होगी, वो होती है हमारे पास यूनिसेलुलर algae लाइक क्लेमाइडोमोनास और क्लोरेला। क्लियर, क्लोरेला। दूसरा आप किस क्या लिख सकते हो, इवन वॉल्वॉक्स भी लिख सकते हो क्योंकि वो कॉलोनियल है। फ्रेगमेंटेशन मल्टी सेलुलर का फीचर है। क्लियर, मल्टी सेलुलर को ही तो फ्रेगमेंट में तोड़ पाएंगे। क्लियर, अब यहां आ जाओ बच्चे, हम जब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करते हैं तो उसमें एक रिप्रोडक्शन है, इसमें फ्रेगमेंटेशन। अब आपके दिमाग में आएगा फ्रेगमेंटेशन इसमें क्यों हो रही है, मैं आंसर दूंगा क्योंकि इसमें भी थैलॉइड स्ट्रक्चर है। अगर डिफरेंशिएशन होती तो इसमें फ्रेगमेंटेशन नहीं होती। जैसे जैसे plant kingdom में डिफरेंशिएशन हुई है, means proper root stem leaf like structure बना है, तो उसमें हमारे पास फ्रेगमेंटेशन नहीं होती है। समझ लो इस बात को, फ्रेगमेंटेशन हमारे पास किसमें होती है, algae और ब्रायोफाइट में। दूसरी बात, एक और टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन है इसमें जिसको हम अभी डिटेल में देखेंगे, जिसे हम कहते हैं जामा कप। ऐसा एक स्ट्रक्चर दिखता है उसके सरफेस पे, मतलब ब्रायोफाइट के सरफेस में जामा कप एक रिप्रोडक्शन रहेगा, या जामा बड बोलते हैं उसे। जामा कप के अंदर जामा बड होती है। क्लियर, जैसे ये, ये कप जैसा स्ट्रक्चर बना हुआ है, इसके अंदर ये बर्ड्स बनी हुई हैं ऐसे, तो बर्ड्स होती हैं इसमें। उसके अलावा एक और हम लिखते हैं एसेक्सुअल में budding in protonema. Clear, sexual हम बताएंगे प्रॉपर गैमेट से होती है, लेकिन अभी आपने सीखा यहां पर ब्रायोफाइट्स में एसेक्सुअल कैसे होगी, फ्रेगमेंटेशन, जामा का बडिंग इन प्रोटोनीमा। न्यूट्रिशन वाला टॉपिक नहीं पढ़ रहे हैं क्योंकि वो पूरे plant kingdom में एक जैसा है। क्लियर हो गई बात, सही है। आगे चलते हैं, ध्यान से सुनना, अब ध्यान से सुनना बेटा। अगर मैं, अ, ब्रायोफाइट में बात कर रहा हूं किसकी, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, तो मुझे ये समझ आना चाहिए, मुझे सेक्स ऑर्गन पढ़ने पड़ेंगे। क्लियर, मुझे क्या पढ़ने पड़ेंगे, सेक्स ऑर्गन, क्योंकि ये ब्रायोफाइट में क्या लिखा हुआ है बेटा, ये उसका गैमेटोफाइट है, ये उसका क्या है, गैमेटोफाइट हैप्लॉइड है। ठीक है, तो जरा सेक्स ऑर्गन के बारे में पढ़ते हैं। मान लो ये ब्रायोफाइट का थैलस है, थैलस का मतलब उसका स्ट्रक्चर है। क्लियर, और वो गैमेटोफाइट क्यों, क्योंकि गैमेट्स बना सकता है।
गैमेट जो होते हैं बेटा वो रैंडमली नहीं बनते, वो एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर पे डेवलप करते हैं। जैसे कि हमारे पास एक फ्लास्क शेप का स्ट्रक्चर इस पर बन गया, ऐसे फ्लास्क शेप का, ध्यान से देखो बेटा, ये फ्लास्क शेप का एक मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर बना है। क्लियर, मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर बना है। इस मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर का नाम है आर्कीगोनियम। क्या नाम है बेटा? आर्कीगोनियम। इस मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर का नाम आर्कीगोनियम है। ये किस पर बना है? गैमेटोफाइट पर। ध्यान से सुनो बेटा, किसी हैप्लॉइड थैलस पर बनने वाला स्ट्रक्चर भी हैप्लॉइड होगा। ये आर्कीगोनियम फीमेल सेक्स ऑर्गन है। ये क्या है? फीमेल सेक्स ऑर्गन है। क्लियर, फीमेल सेक्स ऑर्गन है। और ये किस पर बना है? ब्रायोफाइट के थैलस पे। ये जो आर्कीगोनियम है इसमें एनसीईआरटी लिखती है सिंगल फीमेल गैमेट होता है, जिसे हम कहते हैं single egg cell, single egg cell. और याद रखो इनमें भी ऊगैमस रिप्रोडक्शन होती है, सिर्फ ऊगैमस। तो आइसो एन आइसो सिर्फ ब्राउन और ग्रीन algae में था, पूरे plant kingdom में फिर ऊगैमस लेके चलते हैं। ठीक हो गई बात। तो मैंने ये बोला कि ब्रायोफाइट के थैलस पर, जिसे आप गैमेटोफाइट कहते हो, उस पर फीमेल सेक्स ऑर्गन बनता है जिसका नाम क्या है? आर्कीगोनियम। ठीक है, उस पर एक सिंगल एग सेल होता है। तो एग सेल मेरे पास क्या है बेटा? एग सेल मेरे पास क्या है? एग सेल मेरे पास फीमेल गैमेट है, जो कि लार्ज साइज होगा, नॉन मोटाइल है। क्या होगा? नॉन मोटाइल। ठीक है, क्लियर। ऐसा गैमेटोफाइट जिसपे फीमेल सेक्स ऑर्गन बने उसे हम कहते हैं फीमेल गैमेटोफाइट। अब यहां आ जाते हैं, यहां पर एक मेल सेक्स ऑर्गन बनता है। ध्यान से सुने बेटा, मेल सेक्स ऑर्गन बनता है, इसका नाम है एंथ्रीडियम। इसका क्या नाम है? एंथ्रीडियम। इसका नाम एंथ्रीडियम है। एंथ्रीडियम भी हैप्लॉइड है क्योंकि वो किस पर बना है? वो बना है बेटा मेल गैमेटोफाइट पर। वो बना है मेल गैमेटोफाइट पर, क्योंकि आप देखिए इसका नाम मेल गैमेटोफाइट क्यों है? क्योंकि इस पर मेल सेक्स ऑर्गन है। मेल सेक्स ऑर्गन, कोई भी चीज अगर गैमेटोफाइट पर बनती है तो वो हैप्लॉइड होगी, क्योंकि गैमेटोफाइट खुद हैप्लॉइड है। प्लॉइडी तब तक नहीं बदलती जब तक या तो फर्टिलाइजेशन हो या मियोसिस हो। तो हमने कहा फीमेल गैमेटोफाइट, हमने कहा ये गैमेटोफाइट है, इस पर जो आर्कीगोनियम बना वो भी हैप्लॉइड है, क्योंकि ये आर्कीगोनियम किससे बना है? ये बना है हमारे पास माइटोसिस से। ऐसी एंथ्रीडियम भी इससे बना होगा। इस एंथ्रीडियम से हमारे पास मेल गैमेट बनते हैं जिन पे दो फ्लैजिला है।
अगर फ्लैजिला है तो मोटाइल। तो हम लिखेंगे इसमें से बहुत सारे मोटाइल मेल गैमेट बनेंगे और मोटाइल मेल गैमेट में दो फ्लैजिला है जिसे हम कहेंगे बाईफ्लैजिलेटेड। बाईफ्लैजिलेटेड का मतलब हमारे पास दो फ्लैजिला वाला स्ट्रक्चर बनेगा। ये देख लीजिए, दो फ्लैजिला वाले स्ट्रक्चर बनेंगे जिसे आप नाम दोगे मेल गैमेट्स। अब क्योंकि ये मेल गैमेट में फ्लैजिला है, इसका मतलब कहीं ना कहीं पानी इन्वॉल्व होगा, इसीलिए इन्हें एम्फीबियंस कह रहे थे, क्योंकि फर्टिलाइजेशन के लिए क्या चाहिए बेटा? वाटर। तो रेनी सीजन में इनकी फर्टिलाइजेशन होगी या ये वाटर बॉडी के आसपास होंगे। फर्टिलाइजेशन में ये मेल गैमेट यहां से एंटर करेगा, तो ऐसी फर्टिलाइजेशन को आप क्या बोलते हो? इंटरनल फर्टिलाइजेशन। क्या बोलोगे बेटा? इंटरनल फर्टिलाइजेशन बोलोगे। और यहां आकर ये जाइगोट बनाएगा। तो हमने ये सीखा, हमने ये सीखा बेटा यहां पर कि मेल गैमेट मोटाइल है और कितने फ्लैजिला है? दो। फीमेल गैमेट आर्किगोनियम में है। तो हमारे पास जो सेक्स ऑर्गन हो गए, जो सेक्स ऑर्ग-, ऑर्गन हो गए, उनके क्या नाम है बेटा हमारे पास? सेक्स ऑर्गन के नाम हो गए दो, एक हो गया आर्किगोनियम और एक हो गया मेरे पास एंथ्रीडियम। क्लियर? एक मेरे पास क्या आ गया बेटा? एंथ्रीडियम आ गया, है ना, एंथ्रीडियम आ गया। अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनेंगे। देखिए, मान लीजिए ये थैलस है, ठीक है, ये थैलस है। ऐसा भी हो सकता है कि आर्किगोनियम और एंथ्रीडियम सेम थैलस पे आ जाए, तो इसे हम कहते हैं बाइसेक्सुअल थैलस। बाइसेक्सुअल मतलब दोनों गैमेट इसी पे बन जाएंगे, बाइसेक्सुअल थैलस या बाइसेक्सुअल गैमेटोफाइट। समझ आ रही है? दोनों एक ही पे बन गए। क्लियर? बाइसेक्सुअल के लिए एक और वर्ड होता है मोनोशियस। क्या वर्ड होता है बेटा? मोनोशियस। ठीक है, क्लियर। और अभी जो हमने एग्जाम्पल पढ़ा वो एक लिवर वर्ड का एग्जाम्पल था जिसपे आर्किगोनियम और एंथ्रीडियम अलग-अलग थैलस पे थे। देख रहे हैं, अलग-अलग है। इसे हम बोलते हैं डायोशियस। डायोशियस का मतलब दो थैलस या यूनिसेक्सुअल। तो आपको यहां पर यह समझना है कि थैलस एक ही पर भी हो सकता है, दोनों पर भी हो सकता है। किसमें? ब्रायोफाइट्स में। ये चीज समझ आ रहा है? इसका एग्जाम्पल मार्केंशिया है। ये एक लिवर वर्ट है, क्योंकि हम अभी पढ़ेंगे ब्रायोफाइट्स के दो ग्रुप होते हैं, ठीक है, दो ग्रुप होते हैं। तो ये हमने एक सेक्स ऑर्गन के बारे में पढ़ लिया। मैं चाह रहा हूं एक जनरल लाइफ साइकिल आप समझ लें जो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए जनरल लाइफ साइकिल हम कैसे बनाते हैं। जैसे मान लीजिए ये एक थैलस है, ठीक है, ये, अ, बेसिकली क्या है, एक इस तरीके से बना हुआ हमारे पास थैलस है। इस थैलस पे अ, इस थैलस पे मैंने क्या किया बेटा, ये आर्कीगोनियम बना दिया, मान लो इस तरीके से ये आर्कीगोनियम बना दिया, दिस वन इज आर्कीगोनियम, और ये मेरे पास गैमेटोफाइट है। अगर उस पे आर्कीगोनियम बना है तो वो कौन सा गैमेटोफाइट हो गया, फीमेल। मैंने एक और थैलस बनाया ऐसा, मैं जनरल लाइफ साइकिल बता रहा हूं आपको। उस पर मेरे पास ये मेल स्ट्रक्चर है, मेल सेक्स ऑर्गन, जिसको आप क्या नाम दे रहे हो, एंथ्रीडियम, जिसको आप क्या नाम दे रहे हो, एंथ्रीडियम। एंथ्रीडियम क्या बनाएगा, बाईफ्लैजिलेटेड मेल गैमेट, जो पानी की हेल्प से, पानी की हेल्प से इसको फर्टिलाइज करेगा। क्लियर? क्या करेगा बेटा, फर्टिलाइजेशन। मैं लिख देता हूं, फर्टिलाइजेशन करेगा पानी की हेल्प से। अब देखो क्या होगा, जनरल लाइफ साइकिल बता रहा हूं आपको। अब देखो क्या होगा, ये जो हमारे पास थैलस है फीमेल गैमेटोफाइट वाला, इस थैलस पर जो आर्कीगोनियम है, उस आर्कीगोनियम के अंदर पहले तो एग सेल था, अभी आ जाएगा जाइगोट। यहां क्या आ गया, जाइगोट, जो कि डिप्लॉइड है, और ये तो गैमेटोफाइट है ना बेटा, तो गैमेटोफाइट क्या होता है, गैमेटोफाइट हैप्लॉइड होता है। ठीक है, क्लियर? एक जनरल लाइफ साइकिल बता रहा हूं, याद करो algae, algae के केस में इस जाइगोट की मियोसिस होती थी, ब्रायोफाइट में जाइगोट की मियोसिस नहीं होती, जाइगोट की माइटोसिस होती है। समझो इस बात को, algae के केस में जाइगोट की मियोसिस होती थी, ब्रायोफाइट के केस में जाइगोट की माइटोसिस होगी। और हम इस माइटोसिस से क्या करेंगे, ध्यान से देखें, ये गैमेटोफाइट है और कौन से वाला फीमेल, कौन से वाला फीमेल गैमेटोफाइट। इस फीमेल गैमेटोफाइट पे जाइगोट की माइटोसिस से हम एक स्ट्रक्चर बना लेंगे इस तरीके का, और ये हमने यहां पर इसके बाहर ये आर्किगोनियम का कवर था ही, ये एक स्ट्रक्चर बना लेंगे। इस स्ट्रक्चर को नाम देंगे स्पोरोफाइट, क्योंकि ये डिप्लॉइड है और ये किसकी माइटोसिस से बना है, जाइगोट। समझ आ रहा है हमने क्या किया, हमने इस जाइगोट की क्या की, माइटोसिस। जब आप किसी सिंगल सेल की माइटोसिस करोगे तो वो मल्टी सेलुलर बन सकता है। तो हमने एक स्ट्रक्चर बनाया, एक मल्टी सेलुलर क्या बनाया, स्ट्रक्चर बनाया, जिसको आप क्या नाम दे रहे हो, मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट। इस मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट के तीन पार्ट हैं बेटा, एक है कैप्सूल, इधर है सीटा और नीचे वाला पार्ट है फुट। फुट वाला पार्ट इससे खाना लेता है गैमेटोफाइट से। मतलब मैं ये बता रहा हूं कि जाइगोट की माइटोसिस से एक मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर बनता है। वो मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर का नाम है कैप्सूल, सीटा और फुट। तीनों को मिला के स्पोरोफाइट बोलते हैं। स्पोरोफाइट का रोल स्पोर बनाना है। दूसरी बात, ये स्पोरोफाइट इससे खाना ले रहा है जो ग्रीन है, क्योंकि स्पोरोफाइट हमारे पास हम लिख सकते हैं नॉन ग्रीन है इस केस में। किसके केस में? ब्रायोफाइट के केस में। तो ये स्पोरोफाइट इससे खाना लेगा फुट के थ्रू, और ये कैप्सूल के अंदर, कैप्सूल के अंदर मियोसिस से स्पोर बनेंगे। ये मान लो मैंने वो थैलस बना दिया, ये वो स्ट्रक्चर है जिसे आप स्पोरोफाइट कह रहे हो, जिसके तीन पार्ट थे। इस कैप्सूल के अंदर ध्यान से देखिए बेटा, इस कैप्सूल के अंदर हमारे पास ये कैप्सूल है, इसके अंदर मियोसिस से स्पोर बनेंगे। ऐसे मियोसिस से क्या बनेंगे? स्पोर। देखिए ये कैप्सूल, इसको कह रहे हैं सीटा, ठीक है, इसको कह रहे हैं सीटा बेटा। देखो ये सीटा है और ये हमारे पास फुट है। ये तीनों पार्ट डिप्लॉइड होंगे। वाई डिप्लॉइड? क्योंकि ये बेसिकली क्या है बेटा, माइटोसिस से बने हैं। लेकिन इस डिप्लॉइड कैप्सूल के अंदर मियोसिस से स्पोर बना जो कि हैप्लॉइड है। आई समझ? ये स्पोर हैप्लॉइड है और इस स्पोर की माइटोसिस से आप गैमेटोफाइट बना सकते हैं। ये वाले क्या करना पड़ेगा? माइटोसिस। ये एक जनरल लाइफ साइकिल है किसकी? ब्रायोफाइट की। क्लियर हो गई बात? तो आपको क्या समझ आया? आपको ये समझ आया कि ये कैप्सूल है, इस कैप्सूल के अंदर मियोसिस हो रही है, हैप्लॉइड सेल बन रहे हैं। ये पूरा स्ट्रक्चर डिप्लॉइड है। This one is diploid. Why diploid? क्योंकि जाइगोट की माइटोसिस से बना है। तो आपने ये सीखा बेटा कि ब्रायोफाइट में दो स्टेज हैं, गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट। गैमेटोफाइट मेन प्लांट है क्योंकि ये इसके कंपैरिजन में ये ज्यादा समय तक होता है। मान लो 40 दिन की लाइफ साइकिल है, 35 डेज तक गैमेटोफाइट दिख रहा है। स्पोरोफाइट तभी दिखता है जब स्पोर बनाना है। स्पोरोफाइट किससे बनेगा? जाइगोट से। तो कैसा होगा? डिप्लॉइड, माइटोसिस से बना है। स्पोरोफाइट के कैप्सूल वाले पार्ट में मियोसिस होगी और स्पोर बनेंगे। स्पोर हैप्लॉइड सेल है। ये स्पोर जाकर क्या बना देंगे? आर्किगोनियम और एंथ्रीडियम। यही आपकी एनसीईआरटी लिखती है और जिसको हम देख सकते हैं इस एनसीईआरटी के जो हमारे पास गिवन है, देख लीजिए, ब्रायोफाइट मॉइस्ट और शेडी एरिया में ग्रो करते हैं, ठीक है। इन्हें प्लांट एम्फीबियन कहते हैं क्योंकि इनको फर्टिलाइजेशन के लिए पानी की नीड है। क्लियर, सही है। दूसरा, सक्सेशन का मतलब आपको आगे बताएंगे। तो प्लांट बॉडी कैसी है बेटा, मोर डिफरेंशिएटेड है algae कंपैरिजन में, स्टिल थैलस है, हमने ये बात बोली थी। और प्रोस्टेट का मतलब ऐसे हॉरिजॉन्टल, इरेक्ट का मतलब सीधा, लेकिन किसी चीज से अटैच होगी। अटैच मतलब किसी पत्थर पे, मिट्टी पे कहीं अटैच होगी, जिसे सबस्ट्रेटम कहते हैं, जिस पर अटैच होती है। किसकी मदद से? राइजोइड्स की मदद से। ये हम देखेंगे यूनी और मल्टी आगे। क्लियर। इनमें रूट स्टेम लीफ नहीं होती, root leaf stem like structure होता है, ठीक है। मैं रीड कर रहा हूं समझाने के बाद, सिंपल रीड नहीं कर रहा। क्लियर। दूसरा हमारे पास हमने बोला है कि उसकी मेन प्लांट बॉडी क्या है बेटा, गैमेटोफाइट, जो कैसी है, देख रहे हो, हैप्लॉइड है ना, क्लियर। और उस पर सेक्स ऑर्गन बनते हैं एंथ्रीडियम और आर्किगोनियम। एंथ्रीडियम क्या बनाता है, दो फ्लैजिला वाला एंथेरोजॉइड। और फीमेल सेक्स ऑर्गन किस पे बनता है, आर्किगोनियम में, जो फ्लास्क शेप था उस पे सिंगल एक्सेल था, ठीक है। उसके बाद क्या बनेगा बेटा, पानी की हेल्प से वो फर्टिलाइज करेगा, जाइगोट बनेगा। जाइगोट क्या बनाएगा, रिडक्शन डिवीजन नहीं करता। इसका क्या मतलब है, इस लाइन का मीनिंग है जाइगोट तुरंत मियोसिस नहीं करता, जाइगोट माइटोसिस करता है और उससे एक मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट बनाता है। समझ आ रहा है, मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट बनाता है। क्लियर, सही है। उसके बाद sporophyte is not free living, but वो अटैच होता है, देख रहे हो, sporophyte is not free living, इसकी बात कर रहे हैं बेटा, sporophyte is not free living, इसकी बात कर रहे हैं। ये स्पोरोफाइट फ्री लिविंग नहीं है, ये वाला, ये अटैच है गैमेटोफाइट पर, वहीं से खाना ले रहा है, यही एनसीईआरटी कह रही है। वो खाना ले रहा है किससे बेटा, नरिशमेंट ले रहा है किससे, गैमेटोफाइट से। और कुछ सेल्स स्पोरोफाइट के कैप्सूल के अंदर मियोसिस करेंगे, कहना है ना रिडक्शन डिवीजन, क्या बनाएंगे, हैप्लॉइड स्पोर। क्लियर। और ये स्पोर जर्मिनेट करके गैमेटोफाइट बनाएंगे। यहां तक समझ आ रहा है? क्लियर, यहां तक समझ आ रहा है। अब हम बात करने वाले हैं बेटा क्लासिफिकेशन ऑफ ब्रायोफाइट्स की, कि ब्रायोफाइट्स को क्लासिफाई कैसे करें। क्लियर, कौन से ग्रुप्स हैं जिसमें हम ब्रायोफाइट को क्लासिफाई करते हैं। ध्यान से देखें, इंपॉर्टेंट है, बता रहा हूं, ठीक है, ध्यान से देखें। देखिए हम क्या करते हैं बेटा, ब्रायोफाइट्स को वैसे तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है, तीन क्लासेस हैं, है ना। ब्रायोफाइट्स की तीन क्लासेस हैं, एनसीईआरटी दो पढ़ाती है, तीन क्लासेस हैं, ठीक है। पहली क्लास है जिसका नाम है हेपेटिकॉप्सिडा, ये क्लास है जिसका एक और नाम कॉमन नेम है लिवरवर्ट। ये लिवर की डिजीज को क्योर करने में यूज होते थे। दूसरी क्लास है, क्लास वर्ड यूज कर रहा हूं, जैसे किंगडम के बाद फाइलम आता है ना, उसके बाद हम लोग लिखते हैं, देखो किंगडम फाइलम या किंगडम डिवीजन, क्लियर, फिर क्लास लिखते हैं ऊपर से नीचे की तरफ, ऐसे क्लास है। सेकंड क्लास को हम लिख रहे हैं ब्रायोप्सिडा, ब्रायोप्सिडा, इन्हें हम कहते हैं मॉस। थर्ड क्लास है हमारे पास एंथोसिरोप्सिडा, ये आपके सिलेबस में है नहीं, पहले क्वेश्चन आते थे अब नहीं आएंगे, जिसे हम कहते हैं बेटा, जिन्हें हम कहते हैं हॉर्नवर्ट, हॉर्नवर्ट ये नहीं आएगा तो आपको यही दो क्लासेस पढ़नी है। और इन दो क्लासेस के एग्जाम्पल बिल्कुल दिमाग में बिठा लो, वही पूछेंगे। एक है हमारे पास मार्केंशिया, ठीक है, मार्केंशिया, पुरानी बुक्स में एक और मिलता था रिक्सिया, वो अब नहीं पढ़ना क्योंकि एनसीईआरटी के बाहर नहीं आएगा, ठीक। इसमें हमारे पास एग्जाम्पल्स हैं, एक है मेरे पास फ्यूनेरिया, ये मॉस है। एक है हमारे पास पॉलीट्राइकम, पॉलीट्राइकम, और एक है हमारे पास स्फैग्नम। स्फैग्नम का कॉमन नेम है पीट मॉस, पीट मॉस कहते हैं उसे, ठीक है, फ्यूनेरिया, ठीक है, पॉलीट्राइकम। तो ये नाम बेटा एनसीईआरटी से याद करने है, मॉस ग्रुप में है, और ये वाले किसमें, इसमें, और ये जीनस दे रखे हैं, दीज आर जीनस, है ना, ये जीनस है हमारे पास, क्लियर। तो ये क्लासिफिकेशन हो गई। अब हम क्या करेंगे, लिवरवर्ट और मॉस को सेपरेटली पढ़ेंगे, है ना, और इसमें भी वही सीक्वेंस फॉलो करेंगे जो हम फॉलो करते थे बेटा आपका अदर उसमें, क्लियर, अदर उसमें मतलब सेम हैबिटाट। तो अगर मैं लिवरवर्ट की बात कर रहा हूं तो पहली क्लास है लिवरवर्ट, ये मेरे पास बेटा फर्स्ट क्लास है लिवरवर्ट, है ना, ये क्लास है। इसके मेरे पास सबसे पहले मैं क्या पढ़ूंगा, कहां मिलते हैं, ये मुझे मिल रहे हैं, ध्यान से सुने बेटा, मॉइस्ट शेडी प्लेस पे लिखा हुआ है, मॉइस्ट शेडी प्लेस में, और वो मॉइस्ट शेडी प्लेस क्या हो सकती है, बैंक ऑफ स्ट्रीम, नदी के किनारे, बैंक ऑफ स्ट्रीम, गीली लकड़ी, बार्क पर, कहीं डीप वुड में जहां शेड हो, ये चीज समझ आ रहा है, मार्शी एरिया में, दलदली एरिया में। तो एनसीईआरटी लिख रही है इस बात को, bank of stream, marshy area, damp soil, गीली सॉइल, बार्क ऑफ ट्री मतलब ट्री की छाल जो जिस पर मॉइस्चर हो, और डीप इन वुड। आपको कहीं ना कहीं ये चीज दिमाग में बैठ जाएगी, ये शेड में मिल रहे हैं और मॉइस्चर में मिल रहे हैं। मॉइस्चर समझ आ रहा है, जहां बेसिकली क्या हो, जहां बेसिकली हमारे पास, अ, बेसिकली पानी की, पानी हो वहां पर उसे मॉइस्चर कह रहे हैं। ये मुझे शेड में मिल रहे हैं, मुझे मॉइस्चर में मिल रहे हैं, ठीक है, क्योंकि पानी की नीड है किसको मूव करने के लिए, एंथेरोजॉइड। याद करो एंथेरोजॉइड को मूव करने के लिए पानी की नीड है। ये चीज समझ आ रही है बेटा? ठीक, तो आगे हम लोग इसमें बात करते हैं इनके स्ट्रक्चर की। किनके स्ट्रक्चर की? स्ट्रक्चर ऑफ लिवरवर्ट। और आपके सिलेबस में लिवरवर्ट का जो स्ट्रक्चर है वो एग्जैक्टली किसके बारे में पढ़ाया गया है? मार्केंशिया के बारे में। मार्केंशिया, ध्यान से सुनना इंपॉर्टेंट है। मार्केंशिया हमें कुछ इस तरीके का दिखता है, ऐसा थैलस दिखता है उसका, इस तरीके का ऐसा थैलस दिखता है, ये ऊपर से दिख रहा है लीफ जैसा ऐसे, ठीक है, लीफ जैसा थैलस दिखता है। इस मार्केंशिया के लोअर सरफेस पर ऐसा राइजोइड्स होते हैं। तो हम क्या कहते हैं बेटा, इसको हम मानते हैं मार्केंशिया एक्चुअल में क्या है, हम कहेंगे बच्चे इसको, इसका जो थैलस है हॉरिजॉन्टल है। हॉरिजॉन्टल का मतलब हॉरिजॉन्टल ग्रो करता है ऐसे, थैलस जमीन से लग के ग्रो करता है। आप हमेशा याद रखें ट्रीज ऊपर ग्रो कर सकते हैं क्योंकि उनमें वास्कुलर बंडल होते हैं, इनमें वास्कुलर बंडल नहीं है, तो इन्हें मॉइस्चर के साथ सरफेस से लग के ग्रो करना पड़ता है। इन्हें हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल। हॉरिजॉन्टल हम लिखेंगे क्लोजली अपरेस्ड, चिपका हुआ, अपरेस्ड का मतलब चिपका हुआ टू सबस्ट्रेटम, ऐसे ग्रो करता है। और उसके लोअर सरफेस पर, ऊपर वाले सरफेस पे नहीं, नीचे वाले सरफेस पे हमारे पास बेटा राइजोइड्स प्रेजेंट होते हैं ऐसे, इस तरीके के स्ट्रक्चर्स हैं जिनको हम क्या नाम देते हैं, राइजोइड्स नाम देते हैं। और राइजोइड्स देखो दो तरीके के होते हैं सेल पे, ध्यान से सुनना बेटा, किसी भी सेल में राइजोइड्स दो तरीके के होते हैं, मैं बना रहा हूं आप समझना इस बात को। एक ऐसा राइजोइड्स जो सिंगल सेल की आउटग्रोथ है ऐसे, दूसरा राइजोइड्स ऐसा हो सकता है जो मल्टी सेलुलर हो या ब्रांच हो ऐसे, ये देखिए ऐसे, ये ब्रांच भी हो गया। तो ये वाला जो राइजोइड्स है ये लिवरवर्ट में मिलता है जो यूनिसेलुलर वाला है। ये वाला मुझे कहां मिलता है, मॉस में, मतलब इसके नीचे किसी सेल से सिंगल सेल की आउटग्रोथ है राइजोइड। राइजोइड्स पानी एब्जॉर्ब करते हैं, एब्जॉर्ब वाटर। और ये राइजोइड्स कैसे हैं, यूनिसेलुलर हैं। कैसे हैं बेटा, यूनिसेलुलर है ना, यूनिसेलुलर है, ठीक है, क्लियर, ये चीज समझ आ रही है। और इनके अपर सरफेस पर यहां पर हमारे पास ये देख रहे हैं, यहां पर ये, यहां पर है इस तरीके से, ये तो ये राइजोइड्स हो गए। तो ये लीफ जैसा स्ट्रक्चर हो गया, लीफी थैलस कहते हैं इसे, sorry leaf like horizontal thallus हो गया।
अच्छा, एनसीईआरटी लिखती है बेटा, और इस बात को दिमाग में बैठाना है, एनसीईआरटी लिखती है कि कुछ थैलस जो ऐसे हॉरिजॉन्टल हैं उन पर लीफ भी लगी रहती है, ऐसे लीफ भी लगी हो सकती है, पर वो लीफ दो रो में होगी। देखो थैलस कैसा होगा, एक तो ऐसा जमीन से चिपका हुआ ऐसा, दूसरा थैलस जो होगा अगर इस तरीके का है हॉरिजॉन्टल, उस पर लीफ भी हो सकती है, तो हम इसे कहते हैं लीफी थैलस। कुछ बच्चों को लगता है ये लिवरवर्ट में नहीं होता, एनसीईआरटी चेक करना, लीफी थैलस है और उसमें जो लीफ है वो किसमें है बेटा, लीफ इन टू रो में। दो रो का मतलब दो लाइंस में, मैं दिखा रहा हूं इसका क्या मीनिंग है। दो रो का मतलब एक रो ये हो गई और एक रो ये पूरी हो गई, क्लियर। लीफ हमारे पास दो रो पे है, इसमें भी राइजॉइड्स होंगे। तो ये स्ट्रक्चर हो गया किसका, हमारे पास लिवरवर्ट का। एनसीईआरटी ने लिवरवर्ट का जो स्ट्रक्चर है वो ये दिया है मार्केंशिया का। इस स्ट्रक्चर में देखिए आप क्या है, दिस इज थैलस, है ना, this is thallus, this is rhizoids. इसके ऊपर देखिए हमारे पास जो आर्कीगोनियम है वो डायरेक्ट ना बनकर एक ब्रांच बनी है, उसके ऊपर एक डिस्क बनी है, मतलब एक ब्रांच बनी, उसके ऊपर एक डिस्क बनी, उस पर काफी सारे आर्कीगोनियम बनेंगे ऐसे, क्लियर। इस ब्रांच का नाम है आर्कीगोनियोफोर, मतलब आर्कीगोनियम बियरिंग ब्रांच, ऐसी ब्रांच जिस पर आर्कीगोनियम लगे हुए हैं। ऐसे ही एक ब्रांच बनी जिस पर डिस्क बनी, डिस्क मतलब ऐसा स्ट्रक्चर, और उस पर खूब सारे एंथ्रीडियम बनेंगे, तो इस ब्रांच का नाम है एंथ्रीडियोफोर। अच्छा, इस पर आर्कीगोनियम बन रहा है, तो ये कौन सा गैमेटोफाइट हुआ, ये हुआ फीमेल गैमेटोफाइट, और इसका नाम क्या है बेटा हमारे पास, मेल गैमेटोफाइट। ये चीज समझ आ गई। और ये कैसा थैलस है, हॉरिजॉन्टल, मतलब ये हॉरिजॉन्टल ग्रो करेगा। एनसीईआरटी लिखती है हॉरिजॉन्टल क्लोजली अप्रेस्ड, चिपका हुआ, इस तरीके से ग्रो करता है। क्लियर हो गई बात, ठीक है, सही है। अब हम क्या कर सकते हैं बेटा, इसमें आगे बात कर सकते हैं इसके रिप्रोडक्शन की, और हम बात करेंगे बेटा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। लिवरवर्ट का हमने थैलस देखा, तो हम इसमें बात कर रहे हैं अभी किसकी, एसेक्सुअल की, है ना, एसेक्सुअल। ध्यान से देखें, ये इसका थैलस है, ये थैलस है ऐसा, इस तरीके से थैलस है। तो एक पॉसिबिलिटी है कि इसमें फ्रेगमेंटेशन हो, क्योंकि डिफरेंशिएशन तो है नहीं, तो फ्रेगमेंटेशन पॉसिबल है बेटा। दूसरा क्या होता है, ध्यान से सुनेंगे, दूसरा क्या होता है, इनके थैलस के ऊपर एक हमारे पास कप जैसा स्ट्रक्चर बनता है, ऐसा कप लाइक।
एक कप लाइक स्ट्रक्चर बनता है थैलस के अपर सरफेस पे, स्ट्रक्चर बनता है। उस कप लाइक स्ट्रक्चर को हम नाम देते हैं जामा कप या जामी कप, जामी कप, ठीक है। ये किस पर बन रहा है? गैमेटोफाइट पे, देख रहे हो किस पे बन रहा है? गैमेटोफाइट के अपर सरफेस पे, मेल फीमेल दोनों पे बन सकता है। तो गैमेटोफाइट के अपर सरफेस पर एक कप लाइक स्ट्रक्चर बनता है और उस कप लाइक स्ट्रक्चर के अंदर हमारे पास यहां पर बड बनती हैं, ऐसे ऐसे क्या बनती हैं? बड। ये बड जो होती है बेटा, ऐसे ऐसे ये बड जैसा स्ट्रक्चर है, इस बड को हम नाम देते हैं जामी बड। जामी बड क्या है, ध्यान से सुनो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। देखो हम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ रहे हैं, पहली टाइप फ्रेगमेंटेशन, दूसरा टाइप क्या होता है, एक कप लाइक स्ट्रक्चर बनता है जिसमें जामा बड होती है। ये जामा बड बनती है, मतलब बड्स बनती हैं इसके ऊपर, ऐसे ऐसे बड्स बन जाएंगे इस कप में। ये जो जामा बड होती हैं ये जाकर नया थैलस बना सकते हैं, ये जाकर क्या बना सकते हैं, इस तरीके से नया थैलस बना सकते हैं ना, नया थैलस तो बना सकते हैं। मतलब इसका मतलब ये हुआ each jama bud, each jama bud can give new thallus, can give new thallus, नया थैलस बना सकते हैं। पर हमेशा याद रखो किसी भी चीज को नया प्लांट बनाने के लिए या तो वो खुद ग्रीन हो या उसमें क्या हो, खाना स्टोर हो। जैसे कि सीड, सीड क्या है, ग्रीन नहीं है पर उसमें खाना स्टोर है। क्लियर? तो हम यहां पर ये क्लियरली बोल रहे हैं कि ये जो हमारे पास है, ये जो हमारे पास है, आ, ये गैमेटोफाइट है, इसमें ये जामा बड है, तो जामा बड ग्रीन है, एनसीईआरटी लिखती है फोटोसिंथेटिक है और मल्टी सेलुलर है। और कैसी है बेटा, मल्टी सेलुलर है। ये जो जामा बड है ये जाकर नया थैलस बना सकती है। तो मैंने फिर रिपीट करता हूं, नया थैलस या नया प्लांट बनाने के लिए वो खुद ग्रीन और फोटोसिंथेटिक हो, नहीं तो खाना स्टोर हो लाइक सीड। क्लियर हो गई बात? खाना स्टोर हो लाइक सीड, ये चीज क्लियर है बेटा, खाना स्टोर हो लाइक सीड। दूसरी बात, आपको एक चीज और यहां समझ आनी चाहिए कि ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ रहे हैं, ठीक है। अगर आपसे कोई जामा बड की प्लॉइडी पूछे, ये हैप्लॉइड है कि डिप्लॉइड है, तो आप कहेंगे हैप्लॉइड। क्यों हैप्लॉइड? क्योंकि ये किस पर बने हैं, गैमेटोफाइट पर। गैमेटोफाइट खुद से हैप्लॉइड है। क्लियर? यहां तक समझ आ गई। अब हम बात करने वाले हैं बेटा लिवर वर्ट की लाइफ साइकिल की, है ना, लिवर वर्ट की लाइफ साइकिल की।
ठीक है, उसको हम बात करते हैं। ध्यान से देखिए, मान लीजिए ये हमारे पास फीमेल गैमेटोफाइट, ये थैलस है जिसे मैं फीमेल गैमेटोफाइट कह रहा हूं। ये वही लाइफ साइकिल है जो जस्ट हमने पढ़ी। ये इसको मान लेते हैं मेल गैमेटोफाइट। अगर किसी को मैं मेल और फीमेल गैमेटोफाइट लिख रहा हूं, लाइफ साइकिल का मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ रहे हैं। देखिए फीमेल गैमेटोफाइट, मेल गैमेटोफाइट दोनों हैप्लॉइड हैं, दोनों हैप्लॉइड हैं। इस पर मेरे पास वो फ्लास्क शेप स्ट्रक्चर है जिसका नाम आर्कीगोनियम है। आर्कीगोनियम में हमारे पास एक फीमेल गैमेट है जिसे आप क्या बोलोगे, एग सेल। एग सेल भी हैप्लॉइड है क्योंकि गैमेटोफाइट पर बना और गैमेट वैसे भी हैप्लॉइड होते हैं। इसके ऊपर हमारे पास है बेटा एंथ्रीडियम, ये एंथ्रीडियम है। एंथ्रीडियम जो है हमारे पास वो कैसा है, वो हैप्लॉइड है। उस पर जो बना ये मेल गैमेट, जिनके नाम क्या है, एंथेरोजॉइड। एंथेरोजॉइड ये जाकर पानी से इसको फर्टिलाइज करेंगे, है ना। एंथेरोजॉइड जाकर इसको फर्टिलाइज कर देंगे। यहां फर्टिलाइजेशन हो रही है और फर्टिलाइजेशन कौन कर रहा है बेटा, पानी, वाटर से हमारे पास फर्टिलाइजेशन हो गई, है ना, फर्टिलाइजेशन हो गई। यहां तक समझ आ रहा है? तो हम ये फीमेल गैमेटोफाइट को फिर से बनाएंगे। फीमेल गैमेटोफाइट को बेटा फिर से बनाया मैंने और मैंने आपको दिखाया इस पे हमारे पास ये आर्कीगोनियम है। इस आर्कीगोनियम के अंदर अब हमारे पास क्या है बेटा, जाइगोट है, है ना। अब हमारे पास क्या है, मान लो ये चीज जाइगोट है, क्लियर। तो ये मैं इसकी बात कर रहा हूं, ये इसकी बात कर रहा हूं, यहां तक समझ आ रही है। फीमेल गैमेटोफाइट बनाया, इसका, इसमें हमारे पास जाइगोट बन गया। अब हम क्या करेंगे, जाइगोट को माइटोसिस करेंगे ना। जाइगोट की क्या करेंगे, माइटोसिस। जाइगोट की क्या होगी, माइटोसिस। माइटोसिस कर रहे हैं बेटा। जाइगोट की जब माइटोसिस करेंगे तो उससे क्या होगा, एक मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट बनेगा। एक क्या बनेगा, मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट। आपको दिखेगा एक मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट। क्लियर? देखिए ध्यान से, ये जो मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट है, मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट है वो कुछ ऐसा होगा जिसके तीन पार्ट होंगे। एक होगा मेरे पास फुट, एक होगा seta and another part is capsule.
आपको ये समझ आना चाहिए ये तीनों पार्ट हमारे पास डिप्लॉइड हैं और ये तीनों पार्ट को मिला के एक सिंगल वर्ड यूज करता हूं, स्पोरोफाइट। क्या वर्ड यूज कर रहा हूं? स्पोरोफाइट। तो आपको समझ आना चाहिए जाइगोट ने एक मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट बनाया जिसके तीन पार्ट हैं। इस स्पोरोफाइट के ये हमने दिखा रहे हैं बेटा, ये चीज देखो, दिस इज स्पोरोफाइट है ना, ये स्पोरोफाइट है। तो मैं जरा इनको कंपेयर ले लेता हूं दोनों को। स्पोरोफाइट है और ये चीज क्या है बेटा, दिस वन इज गैमेटोफाइट, ये हमारे पास गैमेटोफाइट है, ठीक। स्पोरोफाइट यहां पर ब्रायोफाइट के केस में या सब में डिप्लॉइड होता है, ठीक, पर ये डिपेंडेंट है। डिपेंडेंट का मतलब ये किस पे डिपेंड है, इस गैमेटोफाइट पे खाना के लेने के लिए। तो डिपेंडेंट और पैरासिटिक, किस पर पैरासिटिक है? पैरासिटिक ऑन गैमेटोफाइट। किस पर पैरासिटिक है बेटा? गैमेटोफाइट पे। समझो इस बात को, इस जाइगोट से मेरे पास ये मल्टीसेलुलर स्पोरोफाइट बना है। ये मल्टीसेलुलर स्पोरोफाइट खाने के लिए डिपेंड है किस पे? गैमेटोफाइट पे, क्योंकि गैमेटोफाइट ग्रीन है, ये नॉन ग्रीन है। ये हमारे पास बेटा, ये हमारे पास नॉन ग्रीन है और ये मेरे पास क्या है? ग्रीन है। तो ग्रीन होगा तो क्या होगा? फोटोसिंथेटिक होगा। और इसको हम क्या बोलेंगे बेटा? इसको हम कहेंगे फ्री लिविंग। ये किसी पे डिपेंड नहीं है। और इस वाले के लिए हमने क्या वर्ड यूज किया? डिपेंडेंट। ठीक हो गई बात। तो हम कहेंगे है तो दोनों मल्टी सेलुलर, ये और ये, पर स्पोरोफाइट डिपेंड है किस पे? गैमेटोफाइट में। किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? ब्रायोफाइट्स की। किसकी बात कर रहे हैं? ब्रायोफाइट्स की। इसके अंदर हमारे पास क्या बन गए? ये स्पोर्स। क्या बन गए बेटा? स्पोर्स बन गए। ये क्या बन गए? स्पोर्स बन गए ना, ये स्पोर्स बन गए। क्लियर? ये स्पोर्स बन गए। स्पोर्स कैसे बने हैं? मियोसिस से। तो मैं इस बात को लिख रहा हूं, इनसाइड कैप्सूल क्या हुई है? मियोसिस अकर। क्या हुई? मियोसिस हो गई। ठीक है, मियोसिस हो गई। मियोसिस से मेरे पास क्या बन गए बेटा? स्पोर्स बन गए। ये स्पोर्स माइटोसिस करके गैमेटोफाइट बना सकते हैं। माइटोसिस टू गिव गैमेटोफाइट, चाहे मेल हो चाहे फीमेल, कुछ भी बना सकते हैं। Mitosis to give gametophyte, clear? चाहे मेल बनाना हो चाहे फीमेल बनाना हो। तो ये लाइफ साइकिल है हमारे पास किसकी?
लिवर वर्ट की, इससे थोड़ा ही अलग है मॉस की लाइफ साइकिल, उसको हम देखेंगे, क्लियर, उसको हम देखेंगे। तो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं प्रॉपरली, इसी को आप एनसीईआरटी से पढ़ेंगे, आपको एक एक चीज समझ आएगी। देख लेते हैं जरा लिवर वर्ट के लिए एनसीईआरटी क्या कहती है, ठीक है। एनसीईआरटी ने बोला है कि कहाँ मिलेंगे मॉइस्ट शेडी, ये देख रहे, देख रहे हैं आप लोग, बार्क ऑफ स्ट्रीम ये हमने लिखा था। इसका मेन एग्जाम्पल क्या है, मार्केंशिया। थैलस कैसा बताया, डॉर्सी वेंट्रल, मतलब फ्लैट है, डॉर्सी, डॉर्सी वेंट्रल मतलब ये डॉर्सल और वेंट्रल दोनों तरफ से फ्लैट है, चिपका हुआ, क्लोजली अप्रेस टू सबस्ट्रेट किसी चीज से। इसका लीफी मेंबर भी होता है जिसमें लीफ दो रो में है, देख रहे हो ये दो रो में। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होती है, फ्रेगमेंटेशन। दूसरा होता है जामा बड बनती है। जामा बड देखिए क्या बताया था, ग्रीन मल्टीसेलुलर एसेक्सुअल बड है, और वो किसमें बनती है, जामा कप में, और वो अलग डिटैच होकर एक नया गैमेटोफाइट बना सकती है। ये चीज समझ आ रहा है। During sexual reproduction male and female sex organ किस पे बनेंगे, अलग-अलग थैलस पे बनेंगे। देख रहे हो हमने वो क्या किया था, गैमेटोफाइट अलग-अलग बनाया मेल और फीमेल, है ना। उसके बाद हम कह रहे हैं differentiate into foot seta capsule, जो जाइगोट बनेगा उससे फुट सीटा कैप्सूल बनेगा, देख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद मियोसिस स्पोर्स, मियोसिस से क्या बनेंगे, स्पोर्स, और स्पोर्स किसके अंदर बन रहे हैं, कैप्सूल के अंदर। और ये स्पोर जर्मिनेट करने का मतलब है mitosis, spore germinate to form free living gametophyte. Clear हो गई बात, सही है। अब हम पढ़ने वाले हैं moss, second class of bryophyte, ठीक है। तो मॉस की बात कर लेते हैं, ठीक है। हम लोग किसकी बात कर रहे हैं बेटा, मॉस की बात कर रहे हैं, ठीक, क्लियर। तो देखिए जरा मॉस में हम क्या पढ़ रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए मॉस जो है हमारे पास, मॉस जो है हमारे पास वो कुछ इस तरीके से दिखते हैं, ठीक है, इस तरीके से दिखते हैं। हम अगर स्ट्रक्चर दिखाएं मॉस का, आपको जो आपके, आपको मॉस का स्ट्रक्चर दिखना चाहिए, ये कुछ ऐसे होते हैं, ये रहे, इस तरीके से दिखते हैं, ये मॉस है, ठीक है। ये, ये नीचे इनका अलग स्टेज है, ऊपर अलग स्टेज है, पूरा मॉस है ऐसा, ये कुछ इस तरीके से दिखते हैं मॉस हमें, क्लियर, इस तरीके से दिखते हैं। तो हम लोग जरा एक बार देख लेते हैं, एनसीईआरटी ने मॉस बना रखा है, ऐसा कुछ डायग्राम दे रखा है, इनको देखेंगे एक बार। तो जरा मॉस के बारे में पढ़ते हैं। देखिए मॉस का भी हैबिटाट वही है, हमारे पास शेडी प्लेस चाहिए, मुझे शेडी प्लेस चाहिए, और उसके अलावा मेनली मुझे क्या चाहिए, डैम्प, जहां पानी हो, क्लियर। जब मैं स्ट्रक्चर की बात करता हूं मॉस की, तो ध्यान से सुने, मैं पहली लाइन ये लिख रहा हूं कि मॉस में भी मेन स्टेज गैमेटोफाइट है। मेन स्टेज क्या है बेटा, गैमेटोफाइट है। अगर आपको लिवरवर्ट याद हो तो उसका गैमेटोफाइट कैसा था, हॉरिजॉन्टल, थैलस हॉरिजॉन्टल था। यहां थैलस कैसा है, इरेक्ट। यहां थैलस कैसा है, इरेक्ट। थैलस इरेक्ट है बेटा, ये बना दिया मान लो, देखो ऐसा थैलस बना दिया मैंने, ऐसा थैलस जिसमें क्या है, स्टेम लाइक स्ट्रक्चर है, स्टेम जैसा स्ट्रक्चर है, उसके बेस पे, स्टेम के बेस पर ही राइजोइड्स हैं, पर ये वाले राइजोइड्स मल्टी सेलुलर हैं, देख पा रहे हैं, एक से ज्यादा सेल है इनमें, है ना। तो आपके पास जो यहाँ राइजोइड्स हैं वो कैसे हैं, गैमेटोफाइट पर बने हैं, वो कैसे हैं बेटा, मल्टी सेलुलर राइजोइड्स हैं, मल्टी सेलुलर राइजोइड्स। और वो कहाँ है, बेस ऑफ स्टेम पे। कहां पर है बेटा, बेस ऑफ स्टेम पे है, ठीक है, बेस ऑफ स्टेम पे है। दूसरी चीज, ये जो राइजोइड्स हैं, ध्यान से सुनो, ये जो, ये जो स्टेम है इस पर लीफ लगी हुई है ऐसे, पर ये लीफ स्पाइरल लगी हुई है। व्हाट इज स्पाइरल? देखो स्पाइरल लीफ का मतलब एक यहां एक यहां ऐसे सर्कल की फॉर्म में, उसे स्पाइरल कहते हैं। तो लीफ कैसे लगी है, इसे हम कहते हैं बेटा, देखो ये इसकी जो लीफ है वो स्पाइरल है। तो मैं ये क्या स्टेज बना रहा हूं, ये पूरी स्टेज गैमेटोफाइट है, क्योंकि मेन स्टेज क्या होती है, गैमेटोफाइट। तो ये पूरी स्टेज हमारे पास क्या है, गैमेटोफाइट बना रहा हूं मैं, ये गैमेटोफाइट बना रहा हूं। तो गैमेटोफाइट स्टेज में मैंने क्या बोला कि इसका ये गैमेटोफाइट सीधा है, ऐसा ऐसा नहीं है, ये देख रहे हो ये बना हुआ है जो, ये गैमेटोफाइट बना हुआ है बेटा, ये गैमेटोफाइट बना हुआ है जिसमें लीफ स्पाइरल है और इसमें जो राइजोइड्स लगे हुए हैं वो मल्टी सेलुलर है, ये राइजोइड्स है। तो मैंने ये क्या बनाया, गैमेटोफाइट बनाया, और गैमेटोफाइट में हमने लिखा है लीफ स्पाइरल है, स्टेम लाइक स्ट्रक्चर और राइजोइड्स कैसे है, मल्टी सेलुलर। यहां तक समझ आ रही है, क्लियर? अब अगर मैं इनके रिप्रोडक्शन की बात करूं, इनके रिप्रोडक्शन की बात करूं तो मैं दोनों तरह की रिप्रोडक्शन इसमें पढ़ सकता हूं। ध्यान से सुने, इनमें दोनों तरह की रिप्रोडक्शन पढ़ सकता हूं। एक रिप्रोडक्शन हमारे पास क्या होगी, एक होगी एसेक्सुअल। तो एसेक्सुअल में इसमें दो होती हैं बेटा, एक होती है फ्रेगमेंटेशन। एक चीज दिमाग में रखना बेटा, आपकी जो जूस्पोर वगैरह हमने पढ़े थे ना, वो algae में ही होते हैं या फंजाई में हम लोग पढ़ सकते हैं, क्लियर। ब्रायोफाइट्स में स्पोर्स नहीं बनते, वो वाले एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाले, है ना। एक तो फ्रेगमेंटेशन होगी, दूसरा इसमें एक, एक लिखा हुआ है बडिंग इन प्रोटोनीमा, अभी मैं इसको समझाऊंगा, बडिंग इन प्रोटोनीमा वाली बात को मैं अभी समझाऊंगा आपको, क्लियर, सही है। और दूसरा इसमें हम लोग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ेंगे। तो इसमें एक चीज जो एनसीईआरटी ने बताई है वो दिमाग में बिठाओ कि मॉसेज में जो हमारे पास थैलस है वो बाइसेक्सुअल यूनिसेक्सुअल दोनों हो सकता है, पर मेनली बाइसेक्सुअल होता है। मतलब हम ये कहते हैं कि मेनली गैमेटोफाइट मोनोशियस होता है। मेनली गैमेटोफाइट कैसा होता है, गैमेटोफाइट हमारे पास मोनोशियस होता है। व्हाट इज मोनोशियस? मोनोशियस मतलब बाइसेक्सुअल। तो मैं चाह रहा हूं इसकी लाइफ साइकिल पढ़ना, है ना। मैं चाह रहा हूं कि मॉस की आप लाइफ साइकिल को समझें क्या है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जरा देख लेते हैं, ध्यान से देखिए। मॉस में हमने ये उसकी गैमेटोफाइट स्टेज बना दी, गैमेटोफाइट स्टेज में ये स्टेम जैसा स्ट्रक्चर है, इस पर ये लीफ लगी हुई है जो स्पाइरल है, स्पाइरल ऐसे लीफ लगी हुई है, इस पे ये ब्रांच भी होती है, इसके अलावा नीचे राइजोइड्स हैं। तो ये इसकी कौन सी स्टेज बनाई मैंने, गैमेटोफाइट। गैमेटोफाइट स्टेज जो बनाई है इसको मैं लीफी स्टेज भी कह रहा हूं क्योंकि इसमें लीफ है बहुत सारी। देख लो, ये जो गैमेटोफाइट स्टेज बनाई है इसको मैं लीफी स्टेज भी कह रहा हूं क्योंकि इसमें हमारे पास लीफ है बहुत सारी, ठीक है, लीफ है। ये जो लीफी स्टेज है, ध्यान से देखना बेटा, ये जो मेरे पास लीफी स्टेज है, लीफी स्टेज है, इस लीफी स्टेज में मैं फिर रिपीट कर देता हूं, ये लीफी स्टेज है जिसपे ये राइजोइड्स हैं और ये ब्रांच है। इस पे हमारे पास एंथ्रीडियम और आर्किगोनियम बन सकता है, है ना। इसको मैं क्या नाम दे रहा हूं, एंथ्रीडियम, और इसको मैं क्या नाम दे रहा हूं, आर्किगोनियम। उसी के हिसाब से आप इन ब्रांच के नाम भी रख सकते हैं। आप क्या रख सकते हैं, इस ब्रांच को कह सकते हैं एंथ्रीडियम वाली ब्रांच, एंथ्रीडियल ब्रांच, और दूसरे वाली ब्रांच को ये जो थी जिसपे आर्किगोनियम है, आर्किगोनियल ब्रांच। और फिर इस आर्किगोनियल ब्रांच में हमारे पास फर्टिलाइजेशन से जाइगोट बन जाएगा। फर्टिलाइजेशन से क्या बन जाएगा, जाइगोट। तो ये हमने बना दिया यहां ऐसे, और इस पे मेरे पास क्या आ गया बेटा, यहां पर मेरे पास क्या बन गया, जाइगोट बन गया। याद करो, जाइगोट बना दिया हमने। हमने क्या बना दिया, जाइगोट। जाइगोट कैसे बनेगा, एंथ्रोजॉइड आएगा, इसको फर्टिलाइज करेगा किसी और मॉस का, है ना। तो यहां मेरे पास जाइगोट आ गया जो डिप्लॉइड है, और इसे मैं क्या कह रहा हूं, लीफी स्टेज और गैमेटोफाइट, जो कि क्या है हमारे पास, हैप्लॉइड है, जो कि हैप्लॉइड है। ध्यान से सुनो, यहां तक तो बिल्कुल वैसा चल रहा है जैसा लिवरवर्ट का था। फिर हमने क्या करी, इसी लीफी स्टेज में, लीफी स्टेज वाले में हमारे पास आर्किगोनियम में जो जाइगोट था उसकी माइटोसिस से ऐसे स्पोरोफाइट बना दिए। एनसीईआरटी लिखती है ये ज्यादा बड़ा स्पोरोफाइट होता है, मतलब स्पोरोफाइट मॉस का मोर इलाबरेट होता है, बड़ा होता है, वेल डेवलप होता है as compare to liverwort. Clear? तो ये मैंने क्या बना दिया बेटा, ये चीज तो क्या थी, ये थी गैमेटोफाइट जो कि ग्रीन है, लीफी स्टेज है ना, इस पे लीफ है, ऐसे लीफ है, ठीक, क्लियर। और इस स्टेज को मैंने क्या नाम दिया, this stage is sporophyte.
और स्पोरोफाइट कैसी स्टेज है बताओ? This is diploid, gametophyte is haploid. समझ आ रहा है? ठीक है। अब स्पोरोफाइट इस पे डिपेंड है। स्पोरोफाइट पे मियोसिस से यहां स्पोर बन गए। ये क्या बन गए? स्पोर। स्पोर कैसे बने हैं? इनसाइड कैप्सूल मियोसिस हुई है ना, मैं लिख देता हूं इस बात को। इनसाइड कैप्सूल क्या हुई है? मियोसिस। उससे क्या बने बेटा? स्पोर बन गए, स्पोर बन गए। ध्यान से सुने, जब हमने लिवरवर्ट की लाइफ साइकिल पढ़ी थी तो हमने बोला था, हमने कहा था कि ये जो स्पोर स्टेज है ये डायरेक्टली गैमेटोफाइट बना रही है माइटोसिस से। ये हमने लिवरवर्ट में कहा था। अब जरा ये देखो, अगर मैं मॉस की बात करता हूं तो मॉस में क्या होता है, ये स्पोर जो है ये डायरेक्टली लीफी स्टेज नहीं बनाते, ये एक और स्टेज बनाते हैं पहले जो ग्रीन होती है, फोटोसिंथेटिक होती है, उसे कहते हैं प्रोटोनीमा। उसे हम क्या नाम देते हैं बेटा? प्रोटोनीमा। तो मैं आपको ये बता रहा हूं यहां पर कि ये अभी एक स्टेज और बनाएंगे, उसको बनाने से पहले तो इसे हम कहते हैं प्रोटोनीमा। तो प्रोटोनीमा कौन बनाता है? स्पोर। तो हम ये लिखेंगे कि स्पोर जो है, spore give another haploid stage, another stage जो बीच में बनी, जिसको हम प्रोटोनीमा कहते हैं। ये भी हैप्लॉइड है, ये भी हैप्लॉइड है और ये फ्री लिविंग है, तो इसका मतलब ये ग्रीन है। एनसीईआरटी चेक करोगे तो क्लियरली लिखा है green filamentous photosynthetic, proper differentiated नहीं है, फोटोसिंथेटिक है, है ना, फोटोसिंथेटिक है। किसकी बात कर रहे हैं? प्रोटोनीमा की। ध्यान से सुने बेटा, स्पोर डायरेक्टली लीफी स्टेज ना बना के बीच में एक और स्टेज बनाते हैं जिसे प्रोटोनीमा कहते हैं। प्रोटोनीमा भी हैप्लॉइड है क्योंकि किससे बना है? स्पोर से। किससे बना है? स्पोर से। इस प्रोटोनीमा पर, इस प्रोटोनीमा पर बेटा ऐसे बड्स बनती हैं, इस तरीके से क्या बनती हैं? बड्स। इस तरीके से साइड में बड्स बनती हैं, जिन्हें हम क्या नाम देते हैं? लेटरल बड्स। क्या नाम देते हैं? Lateral buds. तो इन प्रोटोनीमा पर हमारे पास लेटरल बड्स बनती हैं। क्या बनती हैं? Lateral buds. क्लियर है? ये जो लेटरल बड्स बनी, ये जो लेटरल बड्स बनी, हर एक बड अलग होके एक डिफरेंट लीफी स्टेज बना सकती है। देखो ध्यान से, ये हर एक बड एक अलग लीफी स्टेज बना सकती है। तो आप ध्यान से सुनो मैंने क्या बताया। मैंने कहा स्पोर डायरेक्टली लीफी स्टेज नहीं बनाएगा, वो एक इंटरमीडिएट स्टेज बनाता है जिसे प्रोटोनीमा कहते हैं। इस वाले को फिर हम नाम दे देते हैं सेकेंडरी प्रोटोनीमा। ये वाला जो है इसको नाम दे देते हैं सेकेंडरी प्रोटोनीमा। इस सेकेंडरी प्रोटोनीमा पर हमारे पास बड्स बनती हैं, ऐसे बड्स बनती हैं साइड में, एनसीईआरटी कहती है लेटरल बड।
हर एक लेटरल बड जाकर गैमेटोफाइट बना सकती है। मान लो एक प्रोटोनीमा पे 100 बड बन गई तो 100 गैमेटोफाइट बन गए। किसी एक चीज से बिना रिप्रोडक्शन के 100 चीज बनना, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो सकता है। तो budding in protonema can be considered as a part of asexual reproduction, type of asexual reproduction. मतलब हम ये कह रहे हैं ये साइकिल तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की है, लेकिन अगर इसमें किसी पार्ट से दो पार्ट चार पार्ट बन जाए तो वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुई ना। तो इस प्रोटोनीमा पे जो बड्स हैं वो जाकर, प्रोटोनीमा पे जो बड्स हैं वो जाकर क्या करती हैं, गैमेटोफाइट और लीफी स्टेज बना देती हैं। गैमेटोफाइट और क्या बनाती हैं बेटा, लीफी स्टेज बना सकती हैं। ठीक है, तो आप क्लियर हैं यहां पर बिल्कुल कि गैमेटोफाइट जो है लीफी स्टेज है, उस पर क्या बना, आर्कीगोनियम, आर्कीगोनियल ब्रांच पे। दिस आर्कीगोनियम, इसकी फर्टिलाइजेशन से जाइगोट बना, जाइगोट ने माइटोसिस करके स्पोरोफाइट बनाया जो कि मल्टीसेलुलर है। उसके तीन पार्ट हैं, कैप्सूल, सीटा, फुट। ये ज्यादा इलेबोरेट है एज कंपेयर टू लिवरवर्ट। इसमें जो स्पोर बने, स्पोर डायरेक्टली लीफी स्टेज ना बना के बीच में स्टेज बनाएगा प्रोटोनीमा। ये भी ग्रीन है, ये भी फोटोसिंथेटिक है, ये हैप्लॉइड है। ये प्रोटोनीमा पर लेटरल बड्स बनेगी, हर एक बड, हर एक बड जाकर हमारे पास क्या बनाएगी, लीफी स्टेज। क्लियर हो गई बात? क्या बनाएगी बेटा, लीफी स्टेज बनाएगी। तो ये हमारे पास क्या हो गया, ये हमारे पास लाइफ साइकिल है किसकी, मॉसेस की। अब मैं कंपैरिजन भी ले सकता हूं दोनों का। अगर आप देखो लिवरवर्ट और मॉस को हम कंपेयर कर सकते हैं चीजों में जो हमने पढ़ी। लिवरवर्ट और मॉस में क्या कंपैरिजन है, देखिए सबसे पहले लिवरवर्ट का जो थैलस है वो मेनली क्या होता है, प्रोस्टेट, हॉरिजॉन्टल है ना, वो कैसा है, हॉरिजॉन्टल है। इसका जो थैलस है बेटा मॉस का, वो थैलस इरेक्ट है, इरेक्ट थैलस है। इसके जो राइजोइड्स थे मॉस के, वो कैसे थे राइजोइड्स, मल्टी सेलुलर राइजोइड्स थे बेटा। मल्टी सेलुलर क्या थे, राइजोइड्स थे। इसके राइजोइड्स कैसे थे, यूनिसेलुलर राइजोइड्स हैं। बिल्कुल एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं बेटा, यूनिसेलुलर राइजोइड्स हैं। ठीक है, क्लियर। इसमें जामा कप नहीं बनता, तो इसमें होती है asexual reproduction, budding in protonema. ठीक है, इनमें हमारे पास जो होती है वो कौन सी होती है, इसमें होती है लिवरवर्ट में जामा कप।
क्लियर? इसका जो स्पोरोफाइट है वो लेस इलेबरेट है। क्या है मेरे पास? लेस इलेबरेट, मतलब उतना बड़ा नहीं है। इसका जो स्पोरोफाइट है वो क्या है बेटा हमारे पास? मोर इलेबरेट है, ज्यादा वेल डेवलप है, ठीक है, ज्यादा वेल डेवलप है। समझ आ रही है? इसके बाद हम ये कहते हैं बेटा, हम ये कहते हैं कि इसमें जो स्पोर है वो स्पोर क्या देता है? गिव गैमेटोफाइट डायरेक्टली। क्या देता है? गैमेटोफाइट देता है डायरेक्टली। क्लियर? इसमें जो स्पोर है वो क्या बनाएगा? पहले स्पोर बनाएगा गिव प्रोटोनीमा। पहले बनाएगा वो क्या चीज बेटा? प्रोटोनीमा बनाएगा। स्पोर इसमें प्रोटोनीमा बनाएगा। दूसरी चीज एनसीईआरटी ने लिखा है कि कैप्सूल जो है हमारे पास, इसमें से स्पोर को जाने के डिस्पर्सल के मैकेनिज्म है। स्पोर उड़ के जाएगा, उसका एक मैकेनिज्म है। मतलब जो हमारे पास हमने गैमेटोफाइट पढ़ा, सॉरी स्पोरोफाइट पढ़ा है, ये वाला, इस कैप्सूल में से स्पोर के निकल के जाने के मतलब स्पेशल मैकेनिज्म होता है। पहले हम प्रीवियसली पढ़ाते थे, एक कैप्सूल पढ़ाते थे फ्यूनेरिया का, मॉस का, जिसमें टीथ होता था उसके ऊपर, जिसमें से स्पोर निकलते थे। अब वो जरूरत नहीं है, वो सब आता नहीं। क्लियर? अब हम बात कर सकते हैं मॉस की बेटा, हम बात कर सकते हैं मॉस की। क्लियर? तो हम ये कह रहे हैं कि जो लाइफ साइकिल है मॉस की, उसमें गैमेटोफाइट की दो स्टेज हैं। जैसे जो स्पोर था उससे दो स्टेज बनती थी। पहली स्टेज बनती थी प्रोटोनीमा, जो कि कैसा होता था? स्पोर से बनता था, जो क्रीपिंग मतलब हॉरिजॉन्टल ग्रीन ब्रांच स्ट्रक्चर था, फिलामेंटस था, देख लो, ठीक है। और उस प्रोटोनीमा से सेकंड स्टेज बनती थी जिसे लीफी स्टेज कहते थे, और वो कैसे बनती थी? सेकेंडरी प्रोटोनीमा पर लेटरल बड बनती थी, ठीक है। और वो लीफी स्टेज कैसी है? सीधी, सीधी को कहते हैं अपराइट, पतली, सिलेंडर, ठीक है। उस पर कैसी लीफ लगी हुई है? स्पाइरल, सही है। और उसके नीचे क्या लगे हुए हैं? मल्टी सेलुलर राइजोइड्स। और वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन कैसे बताई? फ्रेगमेंटेशन, क्लियर, और बडिंग इन प्रोटोनीमा, यही बताया था ना, सेकेंडरी प्रोटोनीमा में बड। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए लीफी स्टेज पर सेक्स ऑर्गन बनेंगे, और वो किस पर, वो, वो फर्टिलाइजेशन से क्या बनाएँगे? जाइगोट। जाइगोट बनाएगा फुट सीटा कैप्सूल, ठीक है। और स्पोरोफाइट में हमारे पास ज्यादा इलाबरेट है, देख रहे हो, यही चीज बोल रहा था लिवर वर्ट के कंपैरिजन में। और कैप्सूल में स्पोर बनेंगे, स्पोर मियोसिस से बने हैं, और स्पोर के डिस्पर्स करने का मैकेनिज्म। क्लियर, समझ आ गई बात? ये एनसीईआरटी है जो मैंने डायग्राम्स के थ्रू आपको समझाई, ठीक है, प्योर डायग्राम के थ्रू हमने समझी। अब एक चीज आपको समझना है बेटा, हमारे पास आ, इसकी कुछ इंपॉर्टेंस भी है, कुछ इंपॉर्टेंस है बेटा इनकी।
इंपॉर्टेंस ऑफ हमारे पास ब्रायोफाइट्स की। एनसीईआरटी कहती है बेटा, ध्यान से सुनना, एनसीईआरटी कहती है ब्रायोफाइट की लिटिल इकोनॉमिक है, है ना, मोर इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस है। इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस क्या है अभी देख लेते हैं। ज्यादा कौन सी इंपॉर्टेंस है, इकोलॉजिकल, ठीक है, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस से ज्यादा इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस है। दूसरी बात हम ये कह रहे हैं, जैसे ये क्या करते हैं, मैट फॉर्म कर लेते हैं, मैट बना लेते हैं, तो मैट क्या प्रिवेंट करेगा, सॉइल इरोजन प्रिवेंट करेगा, प्रिवेंट सॉइल इरोजन। फिर हम एक चीज समझते हैं कि जैसे किसी माउंटेन पर अभी कोई लाइफ नहीं है, फर्स्ट टाइम जब लाइफ आती है तो लाइकन आते हैं, लाइकन के साथ हमारे पास मॉस आते हैं जो हम कहते हैं लाइफ बनाते हैं वहां पर, तो उसे कहते हैं प्लांट सक्सेशन। तो प्लांट सक्सेशन में मेरे पास लाइकन के साथ लाइकन एंड मॉस आते हैं किसी माउंटेन में फर्स्ट टाइम लाइफ बनाने के लिए और सॉइल बनाने में हेल्प करते हैं। मेरे पास एक मॉस है जिसका नाम स्फेगनम है। स्फेगनम एक मॉस है जिसको यूज करते हैं फ्यूल की तरह, यूज एज अ फ्यूल, इसीलिए उसको नाम देते हैं पीट मॉस। क्या नाम देते हैं? पीट। जैसे कोल की एक फॉर्म थी पीट, है ना, फ्यूल था वो, तो वैसे नाम दे देते हैं पीट मॉस। हमारे पास क्या होता है बेटा, मॉस जो होते हैं वो यूज होते हैं ट्रांसशिपमेंट। एक्चुअल में क्या होता है, मॉसेस के बीच में पानी होल्ड हो जाता है, बीच में कह रहा हूं, कैपिलरी एक्शन से। कौन से एक्शन से? कैपिलरी एक्शन से। तो मॉस क्या कर सकते हैं, यूज होते हैं, यूज फॉर ट्रांसशिपमेंट। ट्रांसशिपमेंट का मतलब दूर तक ले जाने के लिए किसी चीज को। तो मॉस यूज हो सकते हैं ट्रांसशिपमेंट के लिए, दूर तक ले जाने के लिए। जैसे मान लो आपने देखा होगा मनी प्लांट जो है, जिसको एक, एक हमारे पास एक वुडन वुड होता है, उसके ऊपर कुछ लगा रहता है ब्राउन सा, वो मॉस होते हैं, वो पानी होल्ड कर सकते हैं, उस पर मनी प्लांट रैप कर सकते हैं। तो ट्रांसशिपमेंट ऑफ लिविंग मटेरियल, आपको कोई प्लांट है जिसको 20 डेज के लिए ट्रांसपोर्ट करना है, मतलब इतनी दूर भेजना है कि पानी के शिप से उसके 20 दिन लग जाएगा, तो उसकी रूट के आसपास मॉस रैप कर दो, मॉइस्चर बना रहेगा। ये चीज समझ आ रही है? तो इसलिए लिखते हैं ट्रांसशिपमेंट ऑफ लिविंग मटेरियल। उसके अलावा बेटा हमारे पास क्या है, जो लिव, जो हमारे पास ये है ब्रायोफाइट है, ये फूड की तरह यूज हो सकते हैं कुछ हर्बेशियस एनिमल के लिए, यूज एज अ फूड।
किसके लिए? हर्बेशियस एनिमल। हर्बेशियस एनिमल मतलब कुछ हमारे पास बर्ड्स होते हैं छोटे, हर्बेशियस एनिमल मतलब बर्ड्स वगैरह, और हमारे पास मैमल वगैरह, बर्ड्स एंड मैमल्स। ये चीजें एनसीईआरटी ने प्रॉपरली मेंशन करी हैं। क्लियर, मेंशन करी हैं, हम देख सकते हैं बेटा इसको। क्लियर, इसको हम देख सकते हैं यहाँ पर एनसीईआरटी ने जो मेंशन किया वो ये रहा, आ, यहाँ पर, आ, जहां पर उसने ये चीज बताई थी, ठीक है। क्लियर, ये आप देख सकते हैं एनसीईआरटी ये चीज बता रही है आपको, ठीक है। लिटिल देख रहे हो, लिटिल इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, ज्यादा इकोलॉजिकल है। हर्बेशियस मैमल बर्ड्स वगैरह इसको खा सकते हैं इनको, है ना, मॉसेस को। क्लियर। और स्पेगनम को क्या देते हैं, पीट, पीट मतलब उससे हम क्या बनाते हैं बेटा, आ, फ्यूल या ट्रांसशिपमेंट, दूर ले जाने के लिए। क्लियर। मॉसेस क्या करते हैं, फर्स्ट टाइम आते हैं किसके साथ, लाइकेन के साथ। क्लियर। दूसरा ये क्या करते हैं, मैट बनाते हैं, देख रहे हैं, और एक तरीके से सॉइल इरोजन क्या करते हैं, प्रिवेंट करते हैं। तो ये हमारे पास किसका रोल है बेटा, ये हमारे पास मॉस का रोल है जो हमने देख लिया, ठीक है। अब हम बेटा उस सिचुएशन में हैं कि जहां पर एक दो क्वेश्चंस देख सकते हैं जो हमारे पास नीट में आते हैं, ठीक है, उस तरीके के कुछ क्वेश्चंस देख सकते हैं, ठीक है। जैसे ये है आपके पास, आ, ये क्वेश्चन है एक, यहाँ देखा जा सकता है इसको, देखिए ये क्वेश्चन, जैसे an example of colonial alga, colonial algae कौन सी है बेटा, वॉल्वॉक्स, ठीक है, 2017 का क्वेश्चन है ये, क्लियर, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास ये देख सकते हैं, अब ये लाइफ साइकिल का क्वेश्चन है, एक्टोकार्पस फ्यूकस, ये हम लोग आगे करेंगे लाइफ साइकिल वाले पार्ट में, ठीक है। अब एक्टोकार्पस जो होता है बेटा मेरे पास हैप्लोडिप्लॉन्टिक है, फ्यूकस डिप्लॉन्टिक algae होती है, algae वैसे हैप्लॉन्टिक होती है। एक क्वेश्चन आप ये देख सकते हैं, जाइगोटिक मियोसिस, जाइगोट में मियोसिस किस में होती है, algae में। और algae के दो एग्जाम्पल यहां दे रखे हैं, ये फ्यूनेरिया मॉस है, मार्केंशिया लिवरवर्ट है। क्लमाइडोमोनास और फ्यूकस दोनों algae हैं, पर फ्यूकस में माइटोसिस होती है, तो आपके पास फिर ऑप्शन बच गया ये क्लमाइडोमोनास, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्वेश्चंस कर सकते हैं। नेक्स्ट क्लास में काफी सारे क्वेश्चंस करेंगे जो नीट से रिलेटेड है, जो इस टॉपिक को रिलेट करेंगे, क्लियर। और हम क्या करेंगे बेटा, हम एक्सपेक्ट करेंगे कि आपको जो मैंने एग्जाम्पल्स बताए थे आप उन्हें याद कर लें, उसी के थ्रू हम क्वेश्चंस बनाएंगे। तो अभी तक हमने दो टॉपिक कंप्लीट कर लिए, algae और ब्रायोफाइट। नेक्स्ट क्लास में हम टेरिडोफाइट और मे बी जिम्नोस्पर्म उसके साथ रिलेट करके पढ़ेंगे। तो जब ये टॉपिक कंप्लीट होंगे तब आपका ये चैप्टर नियर कंप्लीशन पे आएगा, उसके अराउंड हम लोग क्वेश्चंस कर सकते हैं ताकि टॉपिक थोड़ा सा कंप्लीट हो जाए, क्वेश्चंस बनाना इजी होगा। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं और वहां हम लोग पढ़ेंगे टेरिडोफाइट।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.